कुछ तो प्रॉब्लम है इसमें, अब क्या कर सकते हैं। CPU एकदम बढ़ के चला जा रहा है, 100% पे चला जा रहा है। बट ठीक है, मैं एक काम करूँगा ना, मैंने CPU का विंडो खोल रखा है, बीच बीच में I will keep checking, और अगर जिस टाइम पे गड़बड़ होगी उस टाइम पे थोड़े टाइम के लिए स्ट्रीम ऑफ कर दूंगा, तो वो 1 मिनट का वेट होगा, बंद नहीं होगा शायद। बाकी अपग्रेड कर लेंगे खुद को, ज़रूरत पड़ेगी तो। तो let's start. आपके साथ ही पढ़ रहा हूँ, है ना, चीज़ें कुछ टैब खोले थे, आगे के नहीं खोले थे। Let's start. दिख रहा है क्या? आवाज़ आ रही है? और वो माइक वाला इशू इस बार तो नहीं आ रहा ना? नहीं, इस बार भी आएगा, इको होगा। एक minute, let me switch off. Hello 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 hello, ये ऑफ रहेगा। Hello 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 hello, एक ऑफ एक ऑफ एक ऑफ। कंफर्म करिए, अभी आवाज़ जो है बिल्कुल क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं आ रही ना? One confirmation only, is the voice very clear और is it having some echo और भरा भरा हुआ ऐसा वाला फील? कमरा खाली है तो थोड़ा बहुत तो गूंजेगा, बट डिस्टर्बेंस ना आए। बताइए बताइए। Aniket good evening. Gagan old Abhinav sir, इस बार मैं ओल्ड हो गया मैं? नहीं, मेरी एज जो थी पिछले साल भी 16 थी, उसके पहले साल भी 16 थी, अभी भी 16 पे मेंटेन किया हुआ है। धम धम से बढ़िया है। <laughs> फाइनेंशियल फाइन। सारी क्लासेस करवाएंगे आप यूट्यूब पे? मैंने ऑलरेडी, मतलब हमारा कोर्स चल रहा है तो मैं उसी का पार्ट एक तरह से करा रहा हूँ। तो environment, science and tech, economy in fact जो है हो चुकी है, एनवायरनमेंट में स्टैटिक हो चुके हैं। तो ये इसलिए करा रहा हूँ कि अब कम दिन बचे हैं तो साथ साथ लाइव में ख़त्म हो जाए ये चीज़ें। ठीक, क्लियर है ना? तो सन टेम्पल ऑफ कोणार्क देख रहे हैं तो बालू वालू भर गया था, तो उस पर चीज़ें कुछ काम कर रहे थे। वो इंपॉर्टेंट नहीं है कि रीजन क्या था, वो इंपॉर्टेंट है कि इसका आर्किटेक्चर कैसा है। सुंदर सा टेम्पल दिख रहा है, कुछ व्हील्स दिख रही हैं, इन सारे व्हील्स वगैरह का सिग्निफिकेंस है। ये आपको इसका शिखर दिख रहा है थोड़ा अलग तरीके का, सारी चीज़ों का सिग्निफिकेंस है। टेम्पल का एक स्ट्रक्चर ऐसा लंबा सा निकला हुआ दिख रहा है, ये सारा एक माना जाता है कि रथ पे लोकेटेड, तो वो सारे देखेंगे। ओके चलिए, एनीवे, जगमोहन आपने देखा था, मैंने आपको बाकी सारे सन टेम्पल के नाम बता दिए थे एक बार। जस्ट वेट ना, बंद ना हो जाइए फिर से। Okay, we will keep checking बीच बीच में। मुझे ना 10 मिनट बाद मतलब रिमाइंड करा दीजिएगा कि जैसे अभी 12:12 हो रहे हैं ना, तो 12:30 बजे रिमाइंड करा दीजिएगा कि भाई एक बार चेक कर लो। तो उस टाइम पे मैं 1 मिनट के लिए स्ट्रीमिंग रोकूंगा ताकि ये बीच में बंद ना हो। चलिए अब टाइम वेस्ट नहीं करता हूँ मैं, सॉरी। एंड सन टेम्पल ऑफ कोणार्क के बारे में देख रहे थे ना, डेडिकेटेड टू सन गॉड, इतना तो क्लियर ही है। Temple is located on the shores of the Bengal, Bay of Bengal. क्यों? क्योंकि उड़ीसा में है temple. It is also known है, और यही तो प्रॉब्लम है ना कि चूंकि शोर ऑफ बंगाल पे है तो सॉल्टी एयर, सॉल्टी वाटर, ये हमेशा से सन टेम्पल को खराब करता है। Also known as black pagoda, क्यों? कि उसका जब आप कलर देखेंगे ना तो बिल्कुल ब्लैकिश है, और यहाँ पे नहीं भी दिख रहा होगा तो जब आपको रियल इमेज दिखाऊंगा तो आपको पता चलेगा कि बिल्कुल ब्लैकिश है। एक मिनट, ये वाली इमेज देखेंगे ना जब आप, जो बाकी आपको गूगल पे मिलेगी, देख रहे हैं, now it will look like black pagoda, है ना। वहाँ पे तो थोड़ा मॉडिफाइड लाइट वगैरह के साथ इमेजेस ली हुई हैं, बट ये एक्चुअली में बिल्कुल जब आप सामने जाएंगे ना तो एकदम ब्लैकिश सा दिखता है, इसलिए इसका ऐसा नाम पड़ा हुआ है। ये जो आप वहाँ पे इमेज देख रहे हैं वो ये वाली है अपनी किताब में, pt 365 में, ब्लैक पगोड़ा, ठीक, डार्क कलर के कारण, डार्क कलर के स्टोन ही यूज किए गए थे उस कलर के। अब इसको बनाया किसने था ये आपको हमेशा याद रखना है, ठीक है, बनाया किसने था याद रखना है, क्योंकि कई बार लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, क्योंकि उड़ीसा में तो कई सारी डायनेस्टी आई गई, तो आप अशोक वगैरह ना लिख दे कि भाई अशोक जो है कलिंग का वार लड़ने गए थे तो वहां पे बना दिया था, नहीं, ये काफी बाद में बनाया है, याद रखिएगा, काफी बाद में बनाया। King Narasimha Deva one eastern Ganga dynasty से बिलोंग करते थे। गंगा डायनेस्टी जब आप सुनेंगे तो दो डायनेस्टी बनेगी इंडिया में, एक होगा ईस्टर्न गंगा डायनेस्टी, एक होगा वेस्टर्न गंगा डायनेस्टी। थोड़ी देर पहले आपने जो है वेस्टर्न गंगा डायनेस्टी देखी थी, वो कर्नाटका वाले रीजन में थे। जो ईस्टर्न गंगा डायनेस्टी है वो उड़ीसा वाले रीजन में रहेंगे। तो उन्होंने बनाया था 1238 से लेकर 1250 एडी के बीच में। केंडुली कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन पे वहां पे ये चीज लिखी हुई है कि गंगा डायनेस्टी के, ईस्टर्न गंगा डायनेस्टी के राजा नरसिम्हा देव वन, याद रखिएगा नरसिम्हा देव वन ने बनाया था इसको। ये केंडुली कॉपर प्लेट का इंस्क्रिप्शन वहीं पे मिलता है, वो इंस्क्रिप्शन आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। Old legends link it to the Samba, son of Lord Krishna who built it. तो जो कहानी होती है ना, जो मिथ होता है, कहानी होती है, एपिक होती है, उसमें कहता है कि भगवान ने बनाया था, है ना, लॉर्ड कृष्ण के सन सांबा ने। 1984 में इसको UNESCO world heritage site declare कर दिया गया। साथ ही साथ इंडिया का एक लॉ है, ancient monuments and archaeological sites and remains act, इसको बोलते हैं AMASR act, याद रखिएगा, ancient monuments and archaeological sites remains act 1958 में ही आता, जवाहरलाल नेहरू के टाइम पे। उसके अंदर भी ये प्रोटेक्टेड है, तो बहुत हाई लेवल की प्रोटेक्शन है। यहाँ पे जो बीच है वो चंद्रभागा बीच है, ये आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि ये बहुत लंबा सा एरिया वहाँ पे फ्लैट है चंद्रभागा बीच के पास। तो चंद्रभागा बीच जो है नियरेस्ट बीच है, बिल्कुल लोकेटेड है कोणार्क टेम्पल के बगल में, और उसको ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन मिला हुआ है एनवायरनमेंट की क्लीनलीनेस के लिए 2018 में। इंडिया में कुछ बीचेस को ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन मिला हुआ है, वो ये बताते हैं कि ये बीच जो है काफ़ी क्लीन मेंटेन किया हुआ है, तो उससे उनका टूरिज्म वगैरह जो है काफ़ी प्रमोट होता है। तो इंडियन गवर्नमेंट ट्राई करती है कि इंडिया के कई सारे बीचेस को ये ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन मिले।
इंटरनेशनल सर्टिफिकेशन है ये। 2016 में वही आईआईटी खड़गपुर बगल में है बंगाल में, तो वहाँ पे रिसर्च करते रहते हैं। उन्होंने बोला कि जो चंद्रभागा रिवर है वहीं पे कहीं ना कहीं टेम्पल के आसपास में थी पहले। ये चंद्रभागा रिवर जो है अब वहाँ पे नहीं है, ये सूख चुकी है। जैसे सरस्वती विलुप्त हो गई ना, वैसे ही चंद्रभागा रिवर भी चली गई। लेकिन वहाँ के आईआईटीएंस का कहना है कि यही आपकी ब्लैक पगोड़ा के आसपास में बहती थी। अब ये क्या है, कोणार्क सन टेम्पल है। इसका इतना ज़्यादा सिग्निफिकेंस है कल्चरली कि आप ये देख लीजिए ना, पुरी का जो टेम्पल है उसके लिए जगन्नाथपुरी की यात्रा निकलती है, वो पूरे वर्ल्ड में फेमस है। और कोणार्क का जो टेम्पल है सन टेम्पल बिल्कुल पास में। अरे ये पुरी, भुवनेश्वर और कोणार्क ने एक ट्रायंगल बनाते हैं, तो उसको हम लोग गोल्डन ट्रायंगल भी बोलते हैं। ये गोल्डन ट्रायंगल जो है रिलीजियस वाला है, कंफ्यूज ना हो। दूसरा गोल्डन ट्रायंगल जो है आपके लाओस, म्यांमार और उधर थाईलैंड वाले साइड में है, वो इंडिया के नॉर्थ ईस्ट से लगा हुआ, वो ड्रग के लिए फेमस है। ऐसा ही दूसरा एरिया एक अफगानिस्तान और पाकिस्तान और ईरान के बीच में है, बलूचिस्तान वाले एरिया में, उसको बोलते हैं हम लोग क्या, बलूचिस्तान तो क्या पूरा ही अफगानिस्तान में ही होता था, तालिबान करता था, उसको बोलते हैं गोल्डन क्रिसेंट। वहां भी जो है ओपियम पॉपी का कल्टीवेशन होता है। इंडिया के नॉर्थ ईस्ट के बगल में जो गोल्डन ट्रायंगल है वहां भी ओपियम पॉपी का कल्टीवेशन होता है। तो वो गोल्डन ट्रायंगल और गोल्डन क्रिसेंट है। और ये गोल्डन ट्रायंगल जो है भुवनेश्वर, पुरी और ये कोणार्क के लिए फेमस है। तो आपका पुरी तो फेमस है ही, जगन्नाथपुरी यात्रा होती है जबरदस्त वाली। कोणार्क डांस फेस्टिवल की बात करें तो उसको हम लोग साथ ही साथ चंद्रभागा फेस्टिवल भी होता है उस रिवर के नाम पे। कोणार्क डांस फेस्टिवल में क्या होता है कि इंडिया का जितना भी art and culture है, बढ़िया बढ़िया जो डांस का फॉर्म है, जिन लोगों ने खास करके वहां पर डांस भी तो है ना वहां पे ओडिशी ना, तो वो जो डांस का फॉर्म है क्लासिकल, वो सारा भी वहां पे होता है। और फिर सारे वर्ल्ड के लोग आते हैं उस फेस्टिवल को देखते हैं, इंडिया के कल्चर के बारे में जानते हैं, रात रात में डांस चलता है। ऐसा ही एक और प्रोसेस खजुराहो में भी होता है। खजुराहो डांस फेस्टिवल भी काफी फेमस है, उसमें भी वर्ल्ड भर से लोग आते हैं। कलिंग आर्किटेक्चरल स्टाइल टेम्पल है, कलिंग का एरिया है तो कलिंग आर्किटेक्चरल स्टाइल ही होगा। याद रखिएगा कि ये जो आर्किटेक्चर का स्टाइल है वो नगरा जो नॉर्थ इंडिया में है उसी का एक सब टाइप है। थोड़ा सा यहाँ पे डिफरेंस आ जाता है, नेमिंग में डिफरेंस आता है। इसका जो शिखर है ना, जो प्रिंसिपल सेंचुरी है, जो गर्भगृह होगा, उसके ऊपर जो शिखर बनेगा उसको हम लोग रेखा दियोल टाइप या फिर विमान बोलते हैं। आप विमान भी बोल सकते हैं ये वाले को आप विमान में बोलिए या फिर रेखा दियुल भी बोलिए, आपकी मर्जी, ठीक। क्राउनिंग कैप जगमोहन पहले ही बताया था आपको, वहां पे डांस वांस होगा, लोग प्रेयर करने के लिए आएंगे, डांस नहीं सॉरी प्रेयर करने के लिए आएंगे, तो जगमोहन या असेंबली हॉल प्रार्थना करने के लिए। और उसके बाद जो तीसरी लोकेशन बनेगी पोर्टिको वाली, वो बनेगी नाट मंदिर, नाम से पता चल रहा है डांस हॉल। और वहां पे सारे कुछ अदर भी कुछ सब स्ट्रक्चर होते हुए वो आपके लिए जरूरी नहीं है। यहाँ पे बात आएगी 7 हॉर्सेस की। In its complete form it represents an epic imagination of a celestial chariot carrying sun mounted on 24 intricately carved wheels. कितने चक्के, जो आप वहां पे व्हील्स देख रहे थे ना, यहाँ पे स्ट्रक्चर देखिए ना एक बार, ऐसे व्हील्स जो हैं कार्व किए गए हैं 24, और माना जा रहा है कि सन के जो गॉड है, मतलब सन देवता जो है वो इस टेम्पल की तरफ आ रहे हैं, या कहें कि टेम्पल जो है सन देवता का है, तो वो अपने रथ पे आ रहे हैं। उसमें कितने व्हील्स हैं? 24, और चैरियोट्स कितने हैं टोटल? 7, मतलब घोड़े कितने हैं? 7, चैरियोट नहीं घोड़े, हाँ ठीक। 24 intricately carved wheels, 12 each on north and south side, with nearly 3 meter diameter drawn by 7 horses। तो 7 हॉर्सेज का रिप्रेजेंटेशन है, और 12 जो व्हील्स हैं वो नॉर्थ में मानी जा रही है, 12 व्हील्स हैं जो वो साउथ में, टोटल 24 जो है व्हील्स जो उसके वॉल में कार्व की गई है। और उसी रथ पे जो है माना जा रहा है कि पूरा टेम्पल लोकेटेड है, कि सन गॉड जो है अपने रथ से आ रहे हैं। तो सन में आपको पता है कि 7 जो होती है रेज होती हैं, तो उसके हिसाब से 7 हॉर्सेज बनाई हुई हैं। Set of wheels represent 12 months of a year and the 8 spokes as 8 prahar and symbolic motifs on cycle of season and months. तो 12 मंथ्स आगे 12 व्हील, पीछे 12 व्हील, तो set of wheels represent 12 months of a year and the 8 spokes, जो उसमें स्पोक्स हैं वो 8 है, 8 प्रहर। हिंदी में जो दिन का जो काल होता है डिफरेंट काल, उसको हम लोग प्रहर कहते हैं, राइट। तो 8 प्रहर and symbolic motifs on cycle of season and month. तो ये सारे जो है इंट्रिकेटली कार्व किए हुए हैं। अच्छा, 7 हॉर्सेज जो है 7 डेज ऑफ the week को रिप्रेजेंट कर। Done. Decorative features on wall और पिलर्स, लायंस, म्यूजिशियंस, डांसर्स, ये सारे डेकोरेटिव फीचर्स वहां पे हैं। Also the wheels of the temples are depicted on reverse side of the 10 rupees note. तो ये याद रखें कि 10 रुपए का जो नोट है उसके रिवर्स साइड में यही वाला जो है कोणार्क टेम्पल का व्हील जो है रिप्रेजेंटेड है। इंडिया के art and culture की बहुत सिग्निफिकेंस है। अशोक स्तंभ का तो आप जानते ही हैं, भारत का जो मतलब एम्बलेम है वहाँ पे है वो। लायन कैपिटल आप जानते ही हैं, उसका यूज़ हो रहा है एम्बलेम में। अशोक स्तंभ का जो वो है चक्र है वो हमारे झंडे में यूज़ हो रहा है, सॉरी। इस तरह से और भी है। आप चले जाइएगा कंचनजंगा, तो वहाँ पे एक लोकेशन है जहाँ से आप कंचनजंगा को डायरेक्टली देख सकते हैं, उसको बोलते हैं गोयचाला। गोयचाला हमारे एक पुराने नोट पे, जब तक डिमोनेटाइजेशन नहीं हुआ था तब तक 100 रुपये के नोट पे मोस्ट प्रोबेबली लोकेटेड थी, मतलब रिप्रेजेंटेड थी, सॉरी। तो stones used in the temple, chlorite, laterite and the greenish. तो हर जगह पे क्या स्टोन यूज हो रहा है ये आपको जानना चाहिए। यूपीएससी ने एक बार पूछा था कि बुलंद दरवाजा में किस तरह के मार्बल यूज किए गए, ब्लैक मार्बल यूज किए गए हैं, व्हाइट मार्बल यूज किए गए हैं, इस तरह के क्वेश्चन पूछे। तो अब ऐसा है ना कि देखिए इस क्वेश्चन का ऐसा नहीं कि इसकी तैयारी करने के लिए पूरी जान लगा दें कि सारे जगह का जाके जो है पत्थर रट रहे हैं। कुछ क्वेश्चन आपको छोड़ने होते हैं, सारे क्वेश्चन थोड़े ना सॉल्व करने होते हैं, और उसमें भी हो सकता है एलिमिनेशन करके आप सही आंसर निकाल लें। तो आप सारी चीज़ों को पकड़ने मत जाएं, जो चीज़ें सर्टेन है, जो आप चीज़ें हम जानते हैं कि आनी है कहीं ना कहीं घुमा फिरा के आएगा ही आजकल, उसको पढ़िए। Stones used in the temple, chlorite, laterite और ग्रीनिश खंडलाइट। तो पूरे एरिया में लेटराइट सॉइल वगैरह होती है। टेम्पल के डिस्ट्रक्शन की बात करें कि कोई उसका पक्का रीजन नहीं पता चला, लेकिन 1837 में जो है स्ट्रक्चर कोलैप्स हो गया था और बस जगनमोहन जो है, मतलब जगमोहन वाला एरिया जो है रह गया था। और ये बार बार कोलैप्स होता रहता है। इंडिया के कई टेम्पल की हालत है कि कोलैप्स होते रहते हैं या कई बार अटैक भी होता रहता है। सोमनाथ का टेम्पल पता नहीं कितनी बार टूटा होगा, बाद से उसको बार बार बनाया गया है। यहाँ पे दो इमेज देख रहे हैं आप, diagrammatic principal parts of an Odishan temple. दो टाइप के होते हैं, एक रेखा द्यूल वाला होता है, एक पीड़ा द्यूल वाला होता है। मैं आपको पढ़ा दूं क्या? पढ़ा देता हूँ, वन सेकंड, जस्ट ए मिनट, थोड़ा सा रुकिएगा, एक बार चेक कर लेता हूँ तो चला जाएगा। नहीं, अभी तक तो संभाले हुए। तो we are on the NCERT fine art, okay. हाँ, 64 योगिनी टेम्पल इंस्पायर्ड उससे उसका पार्लियामेंट का building. We are in the fine art NCERT, और यहाँ पे जो आर्किटेक्चर एंड स्कल्पचर का चैप्टर है उसमें हम लोग पार्टिकुलरली उड़ीसा वाले पोर्शन को कर रहे हैं। तो वो जो इमेज आपने देखी थी वहाँ पे बहुत क्लियर नहीं था, अब यहाँ पे आप देखिए आपको कंप्लीट रथ जैसा लग रहा है, एग्जैक्टली चैरियोट है ये। आइए इसको पढ़ते हैं, एक बार मैं देख लूँ। हाँ, the main architectural features of Odisha temples are classified in 3 orders. यहाँ पे बहुत क्लियर हो गया, उड़ीसा के टेम्पल को हम आर्किटेक्चर के हिसाब से 3 ऑर्डर में, मतलब 3 टाइप में डिवाइड कर रहे हैं, ठीक। एक है रेखा पीड़ा, एक है पीड़ा हॉल, सॉरी पीड़ा ड्योल, और तीसरा है खाकरा। एक है रेखा पीड़ा या रेखा पीड़ा जो कहें आप, उच्चारण तो हर जगह की वेरी करती है, तो we can not know until we go in the place and ask the people. Rekha पीड़ा, पीड़ा द्योल और खाकरा, 3 टाइप का ऑर्डर है वहां पे टेम्पल का। And most of the main temple sites are located in ancient Kalinga. Ancient Kalinga वाला एरिया जहां पे अशोक गए थे लड़ाई लड़ने, तो मॉडर्न पुरी डिस्ट्रिक्ट जो है ना उसी के अंदर एंशिएंट कलिंग लोकेटेड था, इंक्लूडिंग भुवनेश्वर और एंशिएंट त्रिभुवनेश्वर। तो भुवनेश्वर जो आज आप देख रहे हैं, पहले क्या था, त्रिभुवनेश्वर था, साथ में पुरी एंड कोणार्क। यही जो है ना 3 लोकेशन, पुरी, कोणार्क और भुवनेश्वर, यही गोल्डन ट्रायंगल बनाते हैं। ये CCRT में मेंशन्ड है। The temples of the Odisha constituted distinct sub style within the Nagara. ये भी वहां पे लिखा हुआ था pt 365 में, नगरा वाले का ही एक टाइप है। ये क्लियर हो गया। अब यहाँ पे देखिए कि जनरली शिखर जो होती है उसको हम लोग द्योल बोलते हैं। बोलो ना मैंने, बस नेमिंग में डिफरेंस थोड़ा आ जाएगा और थोड़ा बहुत स्ट्रक्चर में, नेमिंग में ही ज्यादा डिफरेंस आता है। तो शिखर जो है ना उसको हम लोग वहाँ पे द्योल बोलते हैं। तो नॉर्थ इंडिया में जो नगरा स्टाइल में आप टेम्पल का शिखर बोलते हैं उसको सिंपली आप जब उड़ीसा जाएंगे तो वहाँ के लोग उसको दियोल बोलेंगे। उसी के नाम पे ये पड़ा हुआ है ना, रेखा पीड़ा और देखिए पीड़ा दियोल। आगे चले आइए अब।
Is vertical almost until the top where it suddenly curves sharply inwards. तो जनरली वो क्या होगा, ऐसे ऐसे वर्टिकल रहेगा और एकदम टॉप पे जाके सडनली जो है ऐसे कार्व हो जाएगा ऊपर की तरफ। ये इनकी खासियत है। नॉर्थ इंडिया के टेम्पल शुरुआत से ही ऐसे लगभग ट्रायंगुलर टाइप के होते हैं, जो आपके नगर स्टाइल के होते हैं mainly. Deols are preceded as usual by mandap Jaganmohan. तो एक दियोल होगा, उसके पहले क्या होगा, शुरुआत में ऐसे रहते हैं, हॉल बने हुए रहते हैं, एक हॉल, दो हॉल, फिर ये जो है ऐसे मंदिर रहता है, ये ग्राउंड लेयर है, समझ गए ना। तो जगनमोहन मंडपम ऐसे करके यहाँ पे जगनमोहन रहेगा और यहाँ पे जो है जगमोहन सॉरी, और यहाँ पे जो है मंडपम रहेगा जहाँ पे नाट्य वाला एरिया रहेगा कहीं आप, और उसके बाद ये टेम्पल आ जाएगी। और टेम्पल का जो है ऑल ऑफ ए सडन जो है लास्ट में कर्व जो है थोड़ा इंक्लाइन हो जाएगा लास्ट में। Deols are preceded as usual by mandapas called Jagmohana in Odisha. तो मंडपा को जो है हम लोग क्या बोल रहे हैं, जगमोहना बोल रहे हैं, assembly hall, right. The ground plan of the main temple is almost always square, यहाँ भी स्क्वायर शेप बनाते हैं, which in the upper reaches of its super structure become circular in the crowning mastaka. तो ऊपर में तो फाइनली लास्ट में कलश टाइप का बना रहेगा, मस्तक बना रहेगा, तो वहां पे सर्कुलर हो जाएगा, लेकिन जो शुरुआत होगी बेस की वो होगा स्क्वायर शेप से। Spire nearly cylindrical in appearance in its length, तो आपको दिखेगा सिलेंड्रिकल, ये सब की डिटेल आप ना जाने इतने। Compartments and niches are generally square. The exterior of the temples are lavishly carved. पहले भी बताया कि यहाँ पे कार्विंग जो होती है जनरली एक्सटीरियर पोर्शन में की जाती है कहीं भी। Their interior generally quite bare, interior एकदम नॉर्मल रहेगा। Odisha temples usually have boundary walls, ये आप याद रखें कि उड़ीसा के टेम्पल में जनरली बाउंड्री वॉल होती है, जो कि कहीं ना कहीं साउथ वाले का थोड़ा सा फीचर है। नॉर्थ के टेम्पल में आप देखने चले जाइए तो जनरली बाउंड्री वॉल नहीं होती। अब जो शहर वगैरह में नए टेम्पल बन गए तो बाउंड्री वॉल बना दे रहे हैं, लेकिन जब आपको गुप्त पीरियड वाला दिखा रहा था तो वहाँ पे कोई बाउंड्री वॉल नहीं थी, राइट, कि अब यहाँ का टेम्पल का घेरा हो गया, इसमें टैंक बना देंगे पानी का, ऐसा कुछ नहीं है। ये टैंक और बाउंड्री वॉल जो है साउथ के टेम्पल की खासियत है द्रविडियन, लेकिन उड़ीसा वाले टेम्पल में भी आपको बाउंड्री वॉल देखने को मिलेगी, इस चीज को आप याद रखें। और इसमें कुछ है, चलिए आगे चलते हैं। एक चीज बतानी थी, यहाँ पे लिखा हुआ है कि कंपार्टमेंट्स और नीचे जो टेम्पल के अराउंड होते हैं वो जनरली स्क्वायर होते हैं। ये जो नीच वर्ड है, ये नीच वर्ड एनवायरनमेंट में भी यूज होता है। तो एनवायरनमेंट में नीच का मतलब होता है कि किसी ऑर्गेनिज्म का जो फंक्शनल रोल होता है इकोसिस्टम में उसको हम लोग नीच कहते हैं, और ऑर्गेनिज्म का जो एड्रेस होता है जहाँ पे वो रहता है उसको हम लोग हैबिटेट बोलते हैं। और नीच कभी भी दो स्पेसीज के बीच में ओवरलैप नहीं कर सकता 100%, थोड़ा बहुत कर सकता है, 100% नहीं कर सकता, अदरवाइज एक स्पेसीज दूसरे स्पेसीज को एलिमिनेट कर देगी। और हैबिटेट का नीच होता है, रिप्रोडक्शन का नीच होता है, फूड का नीच होता है, सबका अलग अलग कंपोनेंट होता है नीच का। Anyway, Odisha temples usually have boundary walls. At Konark on the shores of the Bay of Bengal lie the majestic ruins of the Surya और sun temple built in the stone. कौन सा स्टोन वहां पे आपने पढ़ लिया, राइट, लेटराइट वगैरह वाला। 1240 में बना था, ये एनसीईआरटी के हिसाब से है। Its shikhara was a colossal creation said to have reached 70 metre था शुरुआत में, 70 metre, can you imagine, बहुत लंबी लेंथ है ये 70 मीटर शुरुआत में, और धीरे धीरे इतना हैवी था तो इसके कारण 19th century में ये गिर गया, है ना। The vast complex is within a quadrilateral precinct of which the Jagmohan, और ये बाउंड्री क्यों बनाएंगे आपको ये दिमाग में आना चाहिए। समुद्र के पास में समुद्री लहरें आ रही हैं तो यहाँ पे तो बाउंड्री बनाना जरूरी है ना, है ना। तो अब यहाँ पे देखिए एनसीईआरटी में क्या लिखा हुआ है, जगमोहन और the dance pavilion Mandapa has survived which though no longer accessible is said to be the largest enclosed space of Hindu architecture. Connect हो गया ना स्टैटिक और डायनामिक कॉन्सेप्ट। एनसीईआरटी में ये लिखा हुआ है कि जगमोहन है और बहुत बड़ा है, लेकिन उसमें एक्सेस नहीं है, लेकिन एक्सप्लेन नहीं किया एक्सेस क्यों नहीं है। आज pt 365 में वो चीज आ गई कि अंग्रेजों ने जो उस एरिया का स्टेबल रखने के लिए बालू से भर दिया था, फाइनली उसको क्लियर करके खोला जा रहा है, इसीलिए वो एक्सेसिबल नहीं था, अब एक्सेसिबल हो जाएगा। ताजमहल का गेट खोलना चाहिए कि नहीं खोलना चाहिए? The Sun Temple is set on a high base. Its walls are covered in extensive detailed ornamental carving. बाहर वाले एक्सटीरियर वाले पे। These include 12 pair of enormous wheels. 12 pair मतलब कितने wheels? Total 24। और हर जो 12 पेयर क्या दिखा रहा है? साल का 12 महीना दिखा रहा है। Wheels sculpted with spokes, है ना। ये भी हो गया। ये देखिए ये इमेज लास्ट में तो देखिए सर्कुलर ही हो जाएगा ना लास्ट। ये जगन्नाथ टेम्पल है, ये ऊपर वाला कोणार्क था, ये जगन्नाथ टेम्पल पुरी वाला है। एनीवे, हब्स हैं representing the chariot wheels of the sun god who in mythology rides a chariot driven by 7 horses. ठीक, sculpted here are the entrance staircase वगैरह भी है। Whole temple thus comes to resemble a colossal processional chariot की तरह दिखता है। पूरा जो है टेम्पल ही रथ की तरह दिखता है। On the southern wall is a massive sculpture of Surya. Finally Surya god की स्कल्पचर बनी हुई है और वो ग्रीन स्टोन से बनी हुई है। इस चीज को भी थोड़ा ध्यान में रखें आप। It is said that there were 3 such images और फाइनली आप बात करें उसमें से कितने बचे हैं। आज 3 इमेजेस थे 3 टेम्पल वॉल्स पे, each facing different direction. The fourth wall had the doorway, तो एक तरफ डोर बना हुआ था और 3 सन की इमेजेस थी। अभी तो शायद एक ही इमेज बची हुई है। और वो पता है डोरवे जो था ना, उससे डायरेक्ट सनलाइट जो है सीधा गर्भगृह में आ जाती थी, ऐसा आर्किटेक्चर बनाया हुआ था। तो बहुत माप तौल के सारी चीजें बनाते थे। यहाँ पे इतना ही दिया हुआ था। We will go again in our basic book. तो आप देख रहे हैं वहाँ पे 3 टाइप के आपको बताए थे, खाखरा, पीड़ा देओल, है ना, रेखा देओल। तो उसी टाइप के ये आपके स्ट्रक्चर्स हैं। पीड़ा देओल में ये पीड़ा वाला पार्ट है और ये फाइनली जो देओल वाला पार्ट है, शिखर वाला पार्ट है। और कुछ है क्या? ये कलश यहाँ पे रखा हो तो कलसा, और कलश के नीचे जो ये कमल टाइप का आप देख रहे हैं नहीं जो बना हुआ है, कमल तो नहीं बोले ऐसे, मतलब कर्व टाइप का, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं? अमलक बोलते हैं या अमला बोलते हैं। ठीक, मिलते जुलते नाम हर जगह रहेंगे।
ओवरऑल स्ट्रक्चर ऐसी बनेगी। देखिए ये जगमोहन है, यही वाला खोला जा रहा है, और ये लास्ट में गर्भगृह है, यहाँ पे जो है सूर्यदेव की मूर्ति लोकेटेड है। इसके ऊपर ऐसे रेखा द्योल लिखा हुआ है, तो ये एक्चुअली ऊपर से इमेज ली गई है, तो उसके ऊपर स्ट्रक्चर ऐसे बनेगा, राइट। तो वो आप ध्यान में रखिएगा। ओके, ये सारे हो गए ना, ये सारे हो गए। ये उसी का इमेज है। नीचे वाला जो ये लोकेशन आप देख रहे हैं जगमोहन मंडपम, और इधर द्योल है, यहाँ पे मेन गर्भगृह है। गर्भगृह को हमेशा ऊंचा बनाया जाता है। ये भोग मंदिर छोटे छोटे आप देख रहे हैं, नाट मंदिर, ये सारे बनाए हुए हैं। तो आप जब जाएंगे ना बाहर से तो ये बाउंड्री वाल को क्रॉस करेंगे, फिर यहाँ पे आप जो है नाट मंदिर जाएंगे, जगमोहना में एक्सेस नहीं है, फिर फाइनली आप द्योल में दर्शन करके आएंगे। हाँ एक बार चेक कर लेता हूँ, बंद हो जाएगा पता है, बंद हो जाता है तो बहुत परेशानी होती है, 10-15 मिनट बाद ऑन होता है फिर। अभी तक संभाले हुए हैं, खैर अभी हुआ ही टाइम कितना है। So we are done with that. Now reasons क्या है, कभी ये भी लोग रीजन बोलते हैं कि इस्लामिक इन्वेजन वगैरह के टाइम पे डिस्ट्रॉय हुआ होगा। कुछ लोग का कहना है कि स्ट्रक्चरल फ्लॉ था, जैसे अपने एनसीईआरटी में क्या पढ़ा कि इतना ज़्यादा वेट था ऊपर मंदिर का कि वो फाइनली 70 मीटर एक टाइम पे गिर गया, है ना। स्टोन की अनस्टेबिलिटी भी हो सकती है क्योंकि नीचे की जो सरफेस आप समझ रहे हैं कोस्टल एरिया है, राइट। वेदरिंग भी हो सकता है, बारिश आ रही है उधर से पानी आ रहा है, सॉल्ट वाटर ऑलरेडी बहुत ज़्यादा डिग्रेडिंग होता है। रिमूवल ऑफ इट्स मैग्नेट्स, अच्छा मैग्नेट भी लगाए थे क्या इसमें, okay. Now overall Kalinga architectural style के बारे में देखें तो flourished in the ancient Kalinga region, वही जो एनसीईआरटी में लिखा हुआ था। फर्क यहाँ पे इतना ही है कि महानदी रिवर से लेके, मतलब इंडिया के मैप की शुरुआत करें तो उड़ीसा में यहाँ पे महानदी रिवर फ्लो करती है और आंध्र प्रदेश में गोदावरी फ्लो करती है, फिर वहाँ पे जो है कृष्णा फ्लो करती है और केरल तमिलनाडु में जो है कावेरी फ्लो करती है। तो ऊपर का यहाँ से ले लीजिए महानदी रिवर से लेके आंध्र प्रदेश के गोदावरी रिवर तक पूरे में ये जो है कलिंग आर्किटेक्चरल स्टाइल फैला हुआ था, क्योंकि राजा रानी वहां पर कभी कभी जाके अटैक करते होंगे, अपना जमीन बनाते होंगे। तो महानदी से लेके गोदावरी तक फैला हुआ था। तो प्रेजेंट डे कहाँ कहाँ कवर हो जाएगा, वेस्ट बंगाल में कवर हो जाएगा, उड़ीसा में कवर हो जाएगा, थोड़ा बहुत नॉर्दर्न आंध्र प्रदेश में भी विशाखापत्तनम वाले एरिया में। और नगरा टेम्पल का ही सब स्टाइल है, 10 बार हमने पढ़ लिया कलिंग टेम्पल। और कलिंग टेम्पल को फर्दर क्लासीफाई किया गया है एनसीईआरटी के हिसाब से रेखा द्योल में, पीड़ा द्योला में और खाखरा द्योला में। तीन तरह के द्योला हैं। लास्ट में सब में देखिए द्योला लगा हुआ है क्योंकि शिखर तो सब में होगा, तो वो रेखा द्योला। अब कहीं कहीं आप रेखा प्रसाद सुनेंगे तो नॉर्थ इंडिया के नगरा आर्किटेक्चर में शिखर को प्रसाद भी बोला जाता है, तो रेखा प्रसाद वही होता है। लैटिना बोलते हैं उसको नॉर्थ में, पता है आपको।
Rekha Deula is a square plan topped with a curvilinear tower, है ना। Parts of the temple align along the same east west line axis वगैरह, ये इतना जानने की जरूरत नहीं है। और विष्णु, शिव और सन को dedicated, it is the most common temple form. Vishnu, Shiv और सन मतलब सन गॉड, देखिए विष्णु, शिव और सूर्य लिखना चाहिए था हालांकि, लेकिन विष्णु, शिव और सूर्य तीनों के टेम्पल बनाए जाते हैं रेखा द्यूला स्टाइल में, ये मोस्ट कॉमन है। Piyuda Deul is also square plan, तो शुरुआत तो स्क्वायर की शुरुआत से होती है, बट यहाँ पे जो टॉप है वो पिरामिडिकल टावर होता है। वहां पे कर्विलिनियर टावर था, यहाँ पे पिरामिडिकल टावर था। पिरामिडिकल टावर मिस्र के पिरामिड जैसा है ना। कंपोज्ड ऑफ हॉरिजॉन्टल टीयर्स और platforms usually arranged in 3 tiers, इस टाइप का बना हुआ पिरामिड टाइप का ये स्ट्रक्चर पीड़ा द्यूल कहलाता है। और ये भी देखिए कि dedicated to Vishnu, Shiv and sun, it is mainly used for halls. Last जो था खाखड़ा लिखा हुआ था, खाखड़ा द्यूल आएगा वहां पे, ये बैरल शिफ्ट होता है, वॉल्ट शिफ्ट, ऐसे ऐसे ऐसा, ये ऐसे ऐसे चलेगा, मतलब समझ रहे हैं, ऊपर की तरफ, ना पिरामिडिकल ना कर्विलिनियर, ऐसे ऐसे शेप बनी रहेगी ऊपर की तरफ। एनीवे, वॉल्ट शेप जो है रेक्टेंगुलर प्लान से शुरुआत होता है, फिर एलोंगेटेड रूप होता है, और ये बिल्कुल आपको द्रविड़ वाला जो होता है ना वैसा दिखेगा। द्रविड़ गोपुरम क्या होता है, द्रविडियन टेम्पल जो होते हैं ना, तो आप जब टेम्पल जाओगे, कहीं भी जाओगे आप तिरुपति वगैरह, तो रास्ते भर में आपको क्या मिलेगा, गोपुरम बनाए हुए मिलेंगे। वो गोपुरम क्या होते हैं, गेटवे होते हैं, पूरे रास्ते में भी मिलता है, टेम्पल के जस्ट बाहर भी मिलता है। बड़ा सा वो लोग गेट बनाते हैं। नॉर्थ इंडिया में जो हम लोग तोरण बोलते हैं ना, उस चीज को बड़ा सा गेटवे बनाते हैं, उसको वो लोग गोपुरम बोलते हैं। और उस पर भी ढेर सारी स्ट्रक्चर बनी होती है, कहीं लायन का कुछ बना हुआ है, कुछ इस तरह का बना हुआ है, यक्ष का बना सकते हैं, कुछ भी बना सकते हैं, कोई मतलब दानव का भी इमेज बना सकते हैं। इस तरह के डिजाइनिंग से सुंदर बनाया जाता है गोपुरम को, ताकि जो लोग दर्शन करने आ रहे हैं रास्ते भर जो है ऐसी चीजों को देखते रहे। ये साउथ इंडिया का आर्किटेक्चर है, लेकिन इनफैक्ट ये उड़ीसा के आर्किटेक्चर में भी खाखरा द्यूल में आपको जो है बिल्कुल द्रविडियन गोपुरम जैसे यहाँ पे भी आपको कुछ जो है टावर मिल जाएंगे। Dedicated to female deities, for example Chamunda and Durga, it is a rare form but used as sanctum sanctorum to house deity. तो चामुंडा दुर्गा जी देवी जी के लिए जो खास करके बनाया जाता है, और उड़ीसा में ये रेयर ही है। और सैंक्टम सेक्टोरम गर्भगृह में यूज किया जाता है। और मंडपम वाले में क्या यूज किया जा रहा था, हॉल के लिए पीड़ा द्यूल, और मेनली सारे टेम्पल के लिए रेखा द्यूल। तीन टाइप के हो गए। ये जो यहाँ पे फेज ऑफ टेम्पल इवोल्यूशन लिखा हुआ है ना, ये उड़ीसा वाले के लिए स्पेसिफिक है। ओके, ये उड़ीसा वाले के लिए स्पेसिफिक है। फेजेस ऑफ टेम्पल इवोल्यूशन वो आ जाएगा, रमापा टेम्पल भी आ जाएगा अपने टाइम पे, चिंता मत करिए, सारी चीजें एक बार में नहीं होंगी। फॉर्मेटिव फेज 6 से 9 सेंचुरी सीई के बीच में, वो मेजर डायनेस्टी उस टाइम पे जो थी, आपको डायनेस्टी का नाम बिल्कुल याद नहीं रखना, ठीक। इसके कुछ टेम्पल का नाम है वैतल दिउला, तो जहां भी दिउला सुने तो आप समझिए उड़ीसा की बात हो रही है। साथ ही साथ यहाँ पे परस क्या लिखा हुआ है, परशुरामेश्वर, परशुराम भगवान के नाम पे ऐसे टेम्पल बने हुए। This temples are not very famous, so do not focus on that. Then mature phase आया था 11th से 13th century के बीच में, ये तो आप देख ही रहे हैं, Jagannath temple, Konark sun temple, ये दोनों जो है ना काफ़ी फेमस हैं और ईस्टर्न गंगा डायनेस्टी के टाइम पे बने थे। उसके बीच में एक और आया था फेज, वो था ट्रांजिशनल फेज, मेच्योर फेज और फॉर्मेटिव फेज के बीच में। वहाँ पे जो मेजर डायनेस्टी थी वो सोमवंशी डायनेस्टी थी। ये जो टेम्पल है अगेन जो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ये भी फेमस है। Mukteshwar temple, Lingaraj temple, Raja Rani temple, ये सारे जो हैं ट्रेडिशनल फेज 9th से 11th century के बीच के। इसमें मुक्तेश्वर लिंगराज टेम्पल यहाँ पे काफ़ी फेमस होगा। और फाइनली डिक्लाइन फेज आएगा 14th से 16th century के बीच में। ये मिडिवल एरा में यहाँ पे गजपति रूलर्स थे, उन्होंने कुछ टेम्पल बनाए थे। वो उसके टेम्पल इतने कम इंपॉर्टेंट है कि उसका इन्होंने नाम भी नहीं लिखा। अब चले आइए रिक्लाइनिंग बुद्धा के डिस्कशन पे। इमेज देख लीजिए, ये रिप्रेजेंट करता है बुद्ध भगवान के महापरिनिर्वाण को, जब वो ऐसे सो गए कि अब जो है दुनिया छोड़ के जाना है। उनका एक कहिए कि भक्त था, क्या नाम था उसका, चांडुक नाम था या ऐसे ही कुछ था। तो he was nagging कि आप मेरे जगह पे भी आइए, मैंने आपके लिए खाना बनाया है। एंड फाइनली ही मतलब offered pork meat to him, ऐसा कहा जाता है। इसमें भी विवाद है, हालांकि कुछ लोग नहीं मानते हैं, बट जो मेजॉरिटी है वो ये मानना है कि जो पॉर्क मीट ऑफर किया, चामुंडा या कुछ ऐसा नाम था, तो बुद्ध भगवान ने वहाँ पे खा लिया और उनको कहीं ना कहीं पता था कि इसमें जो है कुछ अशुद्धि है, उनका पेट खराब हो जाएगा। उनके बाद उनकी तबीयत काफ़ी ख़राब हो गई और उनकी इस तरह से मृत्यु हो गई, जिसको कि हम लोग महापरिनिर्वाण कहते हैं। उसी चीज़ की स्टैच्यू जो है रिक्लाइनिंग बुद्धा की बनाई जा रही है Buddha international welfare mission temple Bodh Gaya Bihar में। तो बोध गया कोई डिस्ट्रिक्ट नहीं है, गया डिस्ट्रिक्ट है। मैं भी गया डिस्ट्रिक्ट में ही पहले था, बाद में कट के हमारा औरंगाबाद बन गया, पहले गया ही था। मगध का एरिया है, राजगीर, मगध, पटना, ये सारे मगध के एरिया। तो वहाँ पे गया में क्या है कि जो मेन डिस्ट्रिक्ट है उसी में एक छोटा पार्ट है बोध गया। बोध गया मतलब कहाँ, जहाँ पे गौतम बुद्ध को जो है मतलब ज्ञान की प्राप्ति हुई थी पीपल के ट्री के नीचे। अब वो पुराना पीपल का ट्री नहीं रहा है, उसके बाद दूसरा पीपल का ट्री लगाया गया, बट वहीं पे ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। तो वहाँ पे काफ़ी टेम्पल बनाए गए हैं, काफ़ी चीज़ें बनाई गई हैं। गया इसी के लिए फेमस नहीं है, गया के बगल में ही एक विष्णुपद टेम्पल भी है, वो भी काफ़ी फेमस है। और पिंडदान के लिए हिंदू के कल्चर में काफ़ी लोग जो है गया जाते हैं, क्योंकि वो माना जाता है कि जो पिंडदान होगा तो उसके लिए गया काफ़ी फेमस जगह है, पीपल गो। और कई लोग वहाँ पे जाके अपने पूरे खानदान का हिसाब किताब जो है पुराने निकाल सकते हैं। मैं भी अगर जाऊँगा और खोजूँ पक्का वहाँ के पंडित वगैरह से मिलके, तो वो शायद मेरे जो है 1000 साल पहले की हिस्ट्री निकाल देंगे, क्योंकि वो रूल है कि चार पाँच तो मत बोलिए, एक दो जनरेशन का साथ मिलकर पिंडदान किया ही जाता है, हमारे यहाँ तो बिल्कुल रूल है, तो कहीं ना कहीं उसके सबूत मिल जाएंगे। तो Vishnupad temple is also very famous. तो उसी का बोध गया जो है ना, वहाँ पे बुद्धिस्ट टेम्पल है, बाकी गया डिस्ट्रिक्ट में विष्णुपद टेम्पल भी पड़ता है। एनीवे, रिक्लाइनिंग बुद्धा की बात करें तो it represents the Buddha during his last illness about to enter the parinirvana. इसको महापरिनिर्वाणा भी लोग बोलते हैं, आप कंफ्यूज ना हो, एक ही चीज है। The stage of great salvation after death can only be attained by enlightened souls. तो नॉर्मल इंसान मरेगा तो उसको एनलाइटनमेंट नहीं होगी मरने के बाद। अगर आपने लाइफ के दौरान ही इस तरह का मेडिटेशन करके अपनी सारी इंद्रियों पे कंट्रोल कर लिया, ज्ञान की प्राप्ति कर ली है, तो डेथ के बाद भी जो है महापरिनिर्वाणा होगा या परिनिर्वाणा होगा। नॉर्मल सोल के लिए death is normal death. Statue of reclining. अच्छा, बुद्धिज्म में जो है पुनर्जन्म की बात तो कहीं ना कहीं दिखती है, क्योंकि जो जातक स्टोरी है वो कहते हैं कि बुद्ध भगवान के ही पिछले, हाँ, जो मराठा एम्पायर ने बनाया था, तो जातक स्टोरी है, तो कहते हैं कुछ लोग कि वो बुद्ध भगवान के पिछले जन्म के जो है उसमें ब्यौरा है कि वो डिफरेंट कभी कभी मतलब कभी हाथी होते थे, कभी डियर होते थे और हमेशा भलाई करते थे। वो अपने भक्तों को जो है एक बार सुना रहे थे ये कहानियाँ, तो वो नोट डाउन किए जातक स्टोरी में। तो जब पुनर्जन्म है तो then soul की बात है कि नहीं है? तो एक्चुअली ट्रांसमाइग्रेशन ऑफ सोल में बिलीव करता है, लेकिन सोल में बिलीव करता है कि नहीं करता इस पर बहुत क्लैरिटी नहीं है, लेकिन एक ओपिनियन ये है कि नहीं बिलीव करता। तो इस चीज़ को आप याद रखें। अब इसके बहुत डीप में ना जाएं, वो बुद्धिज्म भी एनालिसिस कर रहा है, हिंदुइज्म भी एनालिसिस कर रहा है, साइंटिस्ट भी कर रहे हैं, तो हमारी जिम्मेदारी इतनी नहीं है। हमें इतना जानना है कि कोई पूछे एग्जाम में कि बुद्धिज्म में बिलीव करता है, सोल में बिलीव करता है क्या बुद्धिज्म, तो आप बोल देंगे ना। ट्रांसमाइग्रेशन ऑफ सोल में बिलीव करता है तो आप बोलेंगे हाँ। जैनिज्म तो हर चीज़ के सोल में बिलीव करता है, right. Okay, this represent the Buddha during his last illness about to enter parinirvana, ये आपने देख ही लिया। Statue of reclining Buddha shows him lying on his right side. इतना एग्जाम में नहीं पूछेगा कि राइट साइड है कि लेफ्ट साइड है, इतना कुछ नहीं है, बट आप देख सकते हैं इमेज तो आपको याद रह जाएगी कि pt 365 में इस साइड में बुद्ध भगवान की जो थी वो मूर्ति का सिर था। It is meant to show that all beings have the potential to be awakened and be released from the cycle of death and rebirth. तो death and rebirth का concept तो है ही, क्योंकि पुनर्जन्म की बात है। The reclining Buddha was first depicted in Gandhara art, which began between 50 BC से लेकर 75 AD के बीच में। वही गंधार, वही पेशावर वाला एरिया, वो जब आर्ट आया, वहाँ से जब आर्ट आया, वहाँ के जो लोग कुषाण एम्पायर वगैरह के जब लोग आए, तो उन्होंने को भी जो है बुद्धिज्म में काफ़ी रुचि आई, तो उन्होंने जो बनाया वो गंधार आर्ट हो गया। सबसे पहला डिपिक्शन तो वहीं से स्टार्ट हो गया था। बाकी जो आप देख रहे हैं अजंता में, वो उसके बाद का बना हुआ है। Peak during the Kushan period, देखिए 1 से 5th century AD के बीच में काफ़ी पीक हो गया। रिक्लाइनिंग बुद्धा की इमेजेस आपको ऑलरेडी इंडिया में कहाँ मिलेंगी? चले जाइए आप अजंता के केव नंबर 26 में। केव नंबर 26 में 24 फुट लॉन्ग, मैंने बोला ना बहुत लंबा सा है, बहुत सुंदर है, बहुत सुंदर है। 24 foot long, 9 foot tall sculpture है रिक्लाइनिंग बुद्धा का। मतलब लेटे हुए भी जो हाइट बन जा रही है ना, वो इतनी बन जा रही है।
अपने कनिष्का believed to have been carved in the 5th century AD। तो यहाँ वाला जो ना काफी बाद में बना, 5th century AD में बना। नाउ इसके अलावा कुशीनगर चले जाइए, कुशीनगर में ही फाइनली क्या हुआ था कि डेथ की स्टोरी है जो कुशीनगर से ही मानी जाती है। अच्छा, जन्म कहाँ हुआ था? लुम्बिनी में, राइट। अब क्या है कि उत्तर प्रदेश के लोग, कई लोग क्लेम करते हैं कि वो जो लुम्बिनी लोकेशन है ना वो उत्तर प्रदेश में है, और नेपाल का कहना है कि नहीं, बुद्ध भगवान का जन्म जो हुआ था वो लुम्बिनी नेपाल में। इस पे भी कंफ्लिक्ट है, कुछ लोग कहते हैं कि मतलब इंडिया में ही जन्म हुआ था, कुछ लोग कहते हैं नेपाल में जन्म हुआ था, लेकिन ग्लोबल कॉन्सेंसस ये है कि बुद्ध भगवान का जन्म आज की टेरिटरी में लुम्बिनी पार्क जो करके है नेपाल में, वहां पे जन्म हुआ था। ग्लोबल कॉन्सेंसस यही है, लेकिन मृत्यु वाले में कंफ्यूजन नहीं है। कुशीनगर जो कि प्रेजेंट डे उत्तर प्रदेश है, यहाँ पे ही परिनिर्वाण हुआ था। 6 मीटर लॉन्ग रेड सैंडस्टोन का मोनोलिथ स्टैचू वहां भी बना हुआ है, क्योंकि वो तो मोस्ट इंपॉर्टेंट जगह है ना, वहां तो परिनिर्वाण हुआ है, वहां नहीं बनाएंगे तो कहाँ बनाएंगे? चेक कर लूँ भाई, अभी तक तो गर्म नहीं है, ऊपर गर्म हो रहा है, हाँ हो गया हो गया हो गया। Just wait 1 minute, okay 1 minute. ये स्टैटिक हो गया क्या? अच्छा कोई बात नहीं, चेक करते हैं। आ गया ना? आप अगर ऐसे बचा लिया होगा ना तो बहुत बड़ी उपलब्धि है ये, पता है <laughs> क्योंकि एकदम बंद होने वाला था। सब सारे कल्चरल लोकेशन सारे क्लेम कर लेंगे। ओली तो आ रहा है ना अभी, अगर ये बच गया होगा तो I am very happy, मतलब अंदर से खुशी है, क्योंकि बंद होता तो बड़ा एम्बेरसिंग होता। तातल हो गया, तातल। अच्छा आज बुद्ध पूर्णिमा है, ओके ओके। अच्छा बुद्ध पूर्णिमा कब मनाया जाता है? गौतम बुद्ध के जन्म के लिए या फिर ज्ञान प्राप्ति के लिए? अलग अलग इंटरप्रिटेशन होता है, क्योंकि शायद दोनों का डेट चेक करिएगा, कहीं एक ही डेट तो नहीं है। चलिए करते हैं, आ गया। तो कुशीनगर उत्तर प्रदेश में तो आपने देख ही लिया है ना, और वहां पे भी एक रिक्लाइनिंग बुद्धा की स्टैट्यू है। The painting of Bodhisattva Padmapani is one of the most famous illustrated painting at Ajanta. NCERT fine art में पद्मपानी का इतना ज्यादा डिस्कशन है कि लोगों को तो रटवा डालता है बिल्कुल। ये देखिए 3-4 पेज का ये डला हुआ है, आप देख रहे हैं ना, या ये बोधिसत्व पदम पानी, पदम पानी मतलब हाथ में पदम है, राइट। पानी मतलब हाथ होता है, पदम मतलब कमल होता है, तो हाथ में जो है लोटस है, ये पदम पानी। ऐसे ही पदम पानी है, वज्र पानी है, डिफरेंट फॉर्म ऑफ बोधिसत्व हैं। ये सारे ना आपको अजंता वगैरह में और सांची के स्तूप में ऐसी इमेजेस मिलेंगी, बहुत ज़्यादा मिलेंगी। इसका एक मैं अलग से भी डिस्कशन करा दूंगा क्योंकि ये इंपॉर्टेंट पार्ट है। एनीवे I am planning की फाइन आर्ट आपका अलग से मैं कंप्लीट करा दूं। तो अजंता केव की ये देखिए कुछ इमेजेस हैं। मरा विजया, यहाँ पे जो आप ये पोज देख रहे हैं ना, इसको आप याद रखिएगा, ठीक है, थोड़ी देर में बताने वाला हूँ। बुद्ध भगवान जमीन को ऐसे छू रहे हैं, वो कहने का मतलब है कि जो मैं बोल रहा हूँ, मेरी बातें जो हैं वो सत्य हैं, इस बात का साक्षी और कोई नहीं, जमीन ही है। जब वो मरा, मरा क्या है, एक आलस, खराबी, बुराई वाली चीज़ है, उस पर जो है विजय प्राप्त कर रहे हैं और फाइनली बोल रहे हैं कि मैं जो साक्षी रखता हूँ भूमि स्पर्श, तो ये इस मुद्रा का नाम में ही भूमि रहेगा। ये यूपीएससी में आया हुआ है शायद, ओके चलिए अलग से करा देंगे, तो इसमें अभी बहुत ज़्यादा टाइम नहीं देते हैं। आ जाइए। Painting of Bodhisattva Padam Pani is one of the most famous illustrated painting at Ajanta. ऐसी जो है चीज़ आपको सांची स्तूप में भी गेटवे वगैरह पे दिखेगा देखने को। Bodhisattva is holding a padam, that is lotus, has large shoulders and has three bends in the body, creating a movement in the picture space. Three bend movement को हम लोग क्या कहते हैं? त्रिभंग। ये डांस में भी ये पोज यूज होता है। त्रिभंग का मतलब क्या है? ऐसे एकदम, है ना, खतरनाक, नीचे कमर राइट, कंधा लेफ्ट, सिर राइट, और पूरा जो इंसान ऐसे ऐसे तीन जो है भंग हो जाए तो उसी को हम लोग त्रिभंग मुद्रा कहते हैं, ठीक। इंडिया के बाहर भी बात आएगी क्योंकि बुद्धिज्म तो कई कंट्रीज में फैला हुआ है, इंडिया से ज़्यादा तो कई जगह बाहर ही है। श्रीलंका में भी आपको ऐसी बुद्धा की रिक्लाइनिंग इमेजेस मिल जाएंगी। आपको क्या लगता है यूपीएससी पूछेगा विदेश वाला? विदेश वाला नहीं पूछेगा, इंडियन art and culture पढ़ना। Reclining Buddha posture are more prevalent in Thailand में बहुत फेमस है। अच्छा अरे आपको पता है अभी 2-3 दिन पहले ना आंध्र प्रदेश के कोस्ट पे एक गोल्ड कलर का, हाँ डांस में है, आंध्र प्रदेश के कोस्ट में जो है एक गोल्ड कलर का भी कुछ दिनों पहले पूरा रथ जैसा आ गया, पता है। अब वहां के लोगों को लगा गोल्ड आ गया, गोल्ड आ गया, दौड़ के उसको पकड़ के जाके एकदम गले से लगा के, सीने से लगा के, गोल्ड आया, गोल्ड आया, भगवान ने भेजा है रथ से। खैर तो उसको पता चला स्टडी करने पे कि म्यांमार में ना एक मतलब उनका नया साल मनाया जाता है। नया साल मनाया गया था लास्ट ईयर 2021 में उनका मनाया गया था। तो उस नए साल पे वो गोल्ड प्लेटेड एक स्ट्रक्चर बना के उसको समुद्र में से डाल देते हैं। और देखिए कि अभी सुनामी था ना, ये वाला सुनामी बोल दिया, साइक्लोन था आसानी, साइक्लोन आसानी के कारण आसानी से हमारे कोस्ट पे वो आ गया था। मैंने स्टडी उसका देखा था कि भाई एग्जैक्टली आया कहाँ से है, तो पता चला कि म्यांमार से आया था, पास में ही है, पास में तो नहीं, समुद्र लंबा है, बट साल भर लगा भी तो आसानी से फट से आ गया और लोगों ने उसको पकड़ के रख लिया।
यूट्यूब पे बहस किए जा रहे हैं, कोई बोल रहा है थाईलैंड वाला बोल रहा है थाईलैंड से आया है, म्यांमार बोला म्यांमार से आया है, बांग्लादेश वाला भी बोल रहा है कि नहीं हमने छोड़ा था, इंडिया वाला बोल रहा है कि नहीं हम ही तो वेस्ट बंगाल से भेजे थे। सब Sri Lanka, India, Buddha is mostly shown in the sitting posture, याद रखिएगा, बट फिर भी रिक्लाइनिंग पोस्चर जो है वो थाईलैंड में आपको दिखेगा। तो जनरली लिखा हुआ श्रीलंका इंडिया में सिटिंग पोस्चर, इसका मतलब ये नहीं है कि रिक्लाइनिंग बुद्धा वहां नहीं होंगे, हर जगह होंगे यार। साउथ ईस्ट एशिया में भी ऐसे आपको रिक्लाइनिंग बुद्धा की इमेजेस मिलेंगी। लार्जेस्ट रिक्लाइनिंग बुद्धा की बात करें वर्ल्ड में तो 600 फुट का, ओके, ये म्यांमार में ही है। 600 फुट के रिक्लाइनिंग बुद्धा, और नाम दिया है उसका विंसेंट तोविया बुद्धा, और ये 1992 में बनाया गया था मौलेमनायनी में। क्या लिखा हुआ? मौलेमयाइने, म्यांमार में, 600 फुट का, बाप रे कितना बड़ा होगा ना। फिर आइए भामला बुद्धा परिनिर्वाण पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा प्रोविंस में, अभी तक इन्होंने बचा के रखा है, इनकी मतलब <laughs> एक जगह पे कहीं ना कहीं अच्छा ही कि बचा के रखा है, अदरवाइज तो तोड़ वोड़ देते हैं बहुत ज़्यादा। Statue of its kind in the world, it is over 1800 years old. ये जो आप याद रखें भामला बुद्धा परिनिर्वाण का, ये पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा प्रोविंस में, वही नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस जहाँ पे खान अब्दुल गफ्फार खान थे, वहां पे अब क्या बन गया, खैबर पख्तूनख्वा प्रोविंस, बिल्कुल जो अफगानिस्तान से टच करता है। अफगानिस्तान में भी बुद्धा की बड़ी बड़ी इमेजेस थी इसी रास्ते पे, हाईवे पे, उसको बोलते थे बामियान बुद्धा। दो इमेजेस थी, काफी सिल्क रूट पे काफी एंशिएंट टाइम पे बनाया गया था। ये तालिबान वालों ने उस पर डायनामाइट लगा के उड़ा दिया, बोला कि जो ये प्रोहिबिटेड है इमेज रखना। पाकिस्तान में भी राजा रंजीत सिंह की कुछ इमेजेस थी घोड़े पे, उसको जो है काट दिया है। ऐसी ऐसी हरकतें, इनको पता नहीं पुरानी चीजें खत्म करने में क्या मजा आता है। लेट 15th century में एक 70 मीटर का स्टैचू रिक्लाइनिंग बुद्धा का बना था हिंदू टेम्पल साइट पे। ये कंबोडिया के अंकोर वाट के पास। कंबोडिया का अंकोर वाट एक हिंदू टेम्पल है, हालांकि रोइंस में है, वहाँ पे पूजा पाठ तो नहीं होती, बट जब हमारा साउथ ईस्ट एशिया और हमारे साउथ के राजाओं का जब आपस में आना जाना था ना, तो कंबोडिया में एक अंकोर वाट में टेम्पल बना हुआ है। बताइए किस भगवान का बना हुआ, राम का या विष्णु का या शिव का या किसी देवी का बना हुआ? अंकोर वाट के टेम्पल के पास भी एक बड़ा सा जो है 70 मीटर का स्टैट्यू। तो पता नहीं क्यों इसको बोल्ड किया है 70 मीटर 600 मीटर, जिसने भी बोल्ड किया है महान हो आप, एग्जाम में थोड़े ना पूछेंगे। गंधारा आर्ट की जब बात ही आ गई थी इन्फ्लुएंस की, तो देखिए गंधार किधर पड़ेगा इंडिया के हिसाब से अगर बात करें तो इधर पाकिस्तान अफगानिस्तान के एरिया से बात होगी, है ना, पेशावर वाले एरिया से। तो इन्फ्लुएंस उस पर रहेगा किसका, ग्रीक का। मैंने बोला ना एक बार जब अलेक्जेंडर आके चला जाएगा ना, तो कहीं ना कहीं वहां पे कल्चरल छाप तो छोड़ के चला ही जाएगा। और ग्रीक और हेलेनिस्टिक, तो आप यहाँ पे कंफ्यूज होंगे कि हेलेनिस्टिक क्या होता है। अलेक्जेंडर के डेथ के बाद और वहां से लेके जो रोमन एम्पायर आया वेस्ट में, इसके बीच के पीरियड को ही हम लोग हेलेनिस्टिक पीरियड कहते हैं। इनके स्ट्रक्चर को देखेंगे, स्कल्पचर को देखेंगे तो आप बिल्कुल ग्रीस जैसा ही दिखेगा, आप डिफरेंशिएट नहीं कर पाएंगे। बाल होता है ना, करली हेयर दिखाते हैं, उस तरह के एकदम शानदार इमेजेस बनाते हैं। ये हेलेनिस्टिक आर्ट और ग्रीक आर्ट मिलता जुलता ही है, ठीक। लेकिन पीरियड की बात करें हेलेनिस्टिक, तो जो आपके अलेक्जेंडर ऑफ मैसेडोनिया की डेथ हो गई थी उसके बाद से लेके रोमन एम्पायर के आने के बीच के पीरियड को हम लोग बोलते हैं, है ना। इसको हम लोग इंडो ग्रीक भी बोलते हैं। ओके, सैंडस्टोन जो यूज किया गया है यहाँ पे गांधार आर्ट में, ग्रे ब्लूइश ग्रे टाइप का यूज किया गया है। रिलीजियस इन्फ्लुएंस मेनली बुद्धिस्ट का ही है। इंडिया में आए तो इंडिया की चीजों पे बनाना शुरू किया। कुषाण डायनेस्टी इसकी सबसे बड़ी जो है संरक्षक थी, याद रखिएगा इस चीज को। मथुरा तक इनका इंपैक्ट था, मगध तक आ गए थे थोड़ा बहुत। नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर एरिया में जनरली ऐसे रहेगा, खैबर पख्तूनख्वा वाले एरिया में। इसके क्या है, स्पिरिचुअल बुद्धा, मतलब आंखें जो है ना अधखुली टाइप की होंगी, स्पिरिचुअल बुद्धा। बियर्ड भी दिखाएंगे, मॉस्टेक भी दिखाएंगे बुद्धा को, है ना। Wearing less ornaments, wavy hair, बताया ना, wavy hair, curly hair, large forehead, large ears, लटके से बड़े से ईयर जो रहते हैं, eyes half closed and protuberance, half closed eyes वही मेडिटेशन के फेज में, और हेड पे प्रोटुबरेंस मतलब ऐसे जो है ना जूड़ा बना हुआ, समझ रहे ना, तो हेड पे, ये इसकी खासियत है गांधार आर्ट की। चलिए कुछ रिलेटेड न्यूज भी देख लेते हैं। विष्णु जी के, thank you thank you. हाँ, राजेंद्र वन के टाइम पे वो लोग काफ़ी अच्छी खासी दोस्ती थी हमारे। एक चैप्टर भी है तमिलनाडु में कि इंडियन कल्चर का कैसे मतलब विदेश में गया, तो उसमें बहुत बड़ा योगदान हमारे साउथ ईस्ट एशिया, साउथ मतलब के आपके साउथ के स्टेट्स का योगदान, और खास करके तमिलनाडु का चोला एम्पायर, इंपेरियल चोला नाम ही दिया गया उनका। एक इंडोनेशिया का एरिया, थाईलैंड का एरिया, ये सारे एरिया में प्रभाव था। Related news, miniature sculpture of Buddha was found at Alembi in Udupi district Karnataka. तो कर्नाटका में यहाँ पे उडुपी डिस्ट्रिक्ट है, तो वहाँ पे आलेम्बी नाम की जगह में मिनिएचर स्कल्पचर मिला। तो ये आपसे नहीं पूछा जाएगा एग्जाम में कि मिनिएचर इमेज कहाँ मिला था, बट हो सकता है उसका आगे कुछ देखते हैं। Made out of soft sandstone, looks like a replica of the Sarnath Buddha. ये जो है सारनाथ बुद्धा की रेप्लिका की तरह दिखता है, सैंडस्टोन से बना हुआ है। And Buddha is seated on a lotus pedestal. ये जो पेडेस्टल बना हुआ है नीचे, वो जो है लोटस का माना जा रहा है कि लोटस को रिप्रेजेंट करता है। इन्हें धर्म चक्र प्रवर्तन मुद्रा, ये वाला मुद्रा जो है ऐसे करके कि चक्र चल रहा है, धर्म चक्र, ये चेंज होता रहता है फेज, तो इसी को हम लोग वो मुद्रा कहते हैं, धर्म चक्र प्रवर्तन। और ये भी जो है गुप्त स्टाइल में स्कल्पचर बना हुआ है। क्यों? क्योंकि आपने पहले ही देखा ना सारनाथ बुद्धा का, तो सारनाथ में अशोका एम्पायर या मौर्यन एम्पायर और गुप्त एम्पायर वगैरह के ही जो फेजेस में वो उसका डेवलपमेंट हुआ था, वही मतलब मगध के किंगडम के ही लोगों ने जो उस पर काफी काम किया था सारनाथ वाले पे।
अब यहाँ पे है आगे मुद्रा का डिस्कशन है, वैल्यू एडिशन है, अच्छी चीज है। और 4 major schools developed under Buddhism, ये मैंने पहले पढ़ाया हुआ भी है। इसको याद रखने का भी बड़ा आसान तरीका है, हीनयान बुद्धिज्म। हीनयान मतलब जो है ना शुरुआती बुद्धिज्म। हीन मतलब क्या होता है, आप उसको निगेटिवली ना देखें। हीन मतलब होता है कम, राइट, लो। तो हीनयान में ना बहुत आडंबर नहीं किया जाएगा, सिंप्लिसिटी रखी जाएगी, ऐसे आप याद कर सकते हैं। प्रेमांशु ठाकरे, हमारा कॉरिडोर करंट अफेयर का पूरा कोर्स है ऐप पे, आप उसको देख सकते हैं। ये मैं ऐसे ही करा रहा हूँ क्योंकि हमें जल्दी से कंप्लीट करना, तो आप भी साथ साथ करिए। It means the lesser vehicle, इसीलिए देखा आपने लेसर व्हीकल। व्हीकल क्यों? मुक्ति की प्राप्ति करने के लिए, मोक्ष की प्राप्ति करने के लिए हमें एक व्हीकल जो है, साधना वाली व्हीकल की बात हो रही है। तो लेसर व्हीकल, ऑर्थोडॉक्स स्कूल है, ये बहुत ज्यादा पूजा पाठ मूर्ति पूजा पे ध्यान नहीं देगा, बुद्ध भगवान को खाली स्पेस से दिखा दिया जाएगा, फेस्टिवल वगैरह बहुत सेलिब्रेट नहीं करेगा, इसीलिए तो हीनयान दिया गया ना। But they do not like this term Hinayana because Heen generally आप देखते हैं एक निगेटिव टर्म होता है, so they do not want this term to be used. और ये बहुत कम अब पॉपुलर रहा है भैया, मेनली महायान ही चलता है हर जगह। Okay, it includes the followers of the original preaching of the Buddha. तो बुद्ध भगवान के जो ओरिजिनल फॉलोअर थे, जो उनके साथ बैठते थे, उनको दिखाया जाता है यहाँ पे। It did not believe in the idol और इमेज वर्शिप, आइडल इमेज का वर्शिप नहीं किया जाएगा। एंड यहाँ पे जो लैंग्वेज की बात की जाएगी तो इसके स्कॉलर्स जो होते हैं उस टाइम पे जो होते हैं वो पाली लैंग्वेज यूज करते थे। अब वहीं से चले आइए, उसके बाद बनेगा क्या, महायान बुद्धिज्म। इसको ग्रेटर व्हीकल बोल देंगे, हीनयान के जस्ट अपोजिट, और ये मोर लिबरल होगा, ऑर्थोडॉक्स नहीं होगा। ये यहाँ पे जो है बुद्धा के हेवनलीनेस में बिलीव करेगा, राइट। तो उनकी पूजा पाठ वगैरह सब कुछ होगी कि ये स्वर्ग से आए हुए हैं। और जो बुद्धा के डिफरेंट फॉर्म होते हैं, जो लोग बाद में, कुछ लोग होते हैं ना जो अपनी जिंदगी के दौरान ही मोक्ष की प्राप्ति कर लेते हैं बुद्धिज्म के डेफिनेशन के हिसाब से, तो उनको हम लोग बोधिसत्व बोलते हैं। और वो अपना मोक्ष को थोड़ा डिले इसलिए करते हैं खाली कि बाकी दूसरे लोगों को गाइड कर सकें, but they are enlightened people. ऐसे लोगों को बोधिसत्व कहा जाता है। और बिल्कुल बोधिसत्व का मतलब बुद्ध नेचर ही होता है, मतलब बिल्कुल बुद्ध जैसे। बुद्धि हो गई तो बुद्ध हो गए, उसी तरह से बोधिसत्व है। It believes in idol और image worship of Buddha. Scholars predominantly use the Sanskrit language. तो थोड़ा सा उलट फेर हो गया ना। जो ऑर्थोडॉक्स है यहाँ पे वो यूज क्या कर रहे हैं, पाली लैंग्वेज। वो इसलिए यूज कर रहे हैं कि जो शुरुआत में बुद्धिज्म चला था तो उस टाइम पे पाली लैंग्वेज का यूज होता था और ये पुराने सिस्टम पे चल रहे थे, तो पाली लैंग्वेज हो जाएगा। बाद में जब गुप्त एम्पायर वगैरह आएगा तो वहां पे क्या होगा, फिर से संस्कृत यूज होने लगेगी। उस टाइम पे जो है बुद्धिज्म में भी संस्कृत यूज होने लगेगा। ऐसे इसको याद रखिए। थेरावादा, थेरावादा को याद रखने का आसान तरीका है जो ठहर गया। This is one of the subsects of the Hinayana only. ठहर कौन गया था? हीनयाना। इसको और क्या बोलते हैं? अस्थाविरवदा। इसी से मिलता जुलता अस्थिर, ठहरा, हीनयाना मिलते जुलते वर्ड है जो रुक चुका है, orthodox. It refers to the school of elder monks. Elder क्यों? जो पुराने लोग थे, बुजुर्ग लोग। Ultimate goal is the cessation of the kleshas. तो क्लेश क्या, कौन कौन से क्लेश हो सकते हैं माइंड का, जैसे एंजाइटी, फियर, एंगर, जेलसी, ये सारे को सीज करके हमें मोक्ष की प्राप्ति हो जाएगी। साथ ही साथ हमारे ऐप पे भी डला हुआ मोक्ष प्राप्ति का, तो उसमें रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का। पिछले क्लास के दौरान किसी ने कहा था कि वो कोर्स उनको नहीं मिल रहा। मैं बता दूं, ऐप में एक चीज़ है कि ऐप को जब आप खोलेंगे ऐसे करके तो वहाँ पे 2-3 सेक्शन बनाए हुए हैं। जैसे एक upsc 2022 है, उसको आप खोलेंगे तो आपको कॉरिडोर करंट अफेयर दिखेगा, जो कि एक हमारा कोर्स है। उसके अलावा उसमें एक सेक्शन है फ्री कोर्सेज। याद रखिए, जब तक आप फ्री कोर्सेज नहीं खोलेंगे तब तक आपको फ्री कोर्सेज नहीं दिखेगा। That means कि आप upsc 2022 में जाके फ्री कोर्सेज नहीं खोल सकते। फ्री कोर्सेज आपने खोला, उसके बाद क्या ऊपर ड्रॉप डाउन है। प्रॉब्लम यही कि ऊपर ड्रॉप डाउन में फिर से upsc 22 आता है, फिर से फ्री कोर्सेज आते हैं, ऐसे करके आता है। लेकिन आपको वहां पे जाके upsc 22 हटा के फ्री कोर्सेज चूज करना है। फिर उसके बाद एक मोक्ष प्राप्ति होगा, उसमें रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन जितना हमने कराया था सारा डाल दिया है, और आगे और भी कुछ ऐड करेंगे। इनफैक्ट ये लेक्चर वहीं पे जाएगा थोड़ी देर बाद। और साथ ही साथ आपका एक Mapping वाला भी उसी में है, Mapping वाला भी कर लीजिएगा, ये यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। ट्रिक्स वाला कोर्स अभी हमने वहाँ पे ऐड नहीं किया है, कर देंगे। ओके, यहाँ पे भी पाली होगी सैक्रेड लैंग्वेज, और it will believe in the concept of Vibhajyavada, that is teaching of analysis. विभाज्य करना होता है ना, बांट बांट के किसी चीज को ब्रेक करके जो है कैटाबोलिज्म करके समझना, उसमें ये बिलीव करता है। और एक चीज है, जब आपको मोक्ष की प्राप्ति होगी, that means की attainment of the sublime state of nirvana, ये आप सीज करेंगे तो जिंदा रहते हुए आपको sublime state of nirvana achieve हो जाएगी। अब ये लास्ट में वज्रयाना तांत्रिक बुद्धिज्म, ये तिब्बत में फॉलो होता है तांत्रिक Buddhism. This is one of the subsects of Mahayana. तो थेरावाडा किसका सबसेक्ट है? हीनयाना का। और ये कौन सा है? वज्रयाना किसका सबसेक्ट है? ये महायान का। याद रखिएगा, this is one of the subsects of Mahayana. It was influenced by Hinduism. Tantrism, Hinduism नाम ये तो जम के पूजा पाठ होगी। और यहीं पे आप मूवीज वगैरह में देखते हैं ना कि चाइना के एक जो है मॉन्क गए तो मॉन्क ने जड़ी बूटी से कुछ बना दिया, हीरो है जिंदा हो गया, जैकी चैन फाइट करने लगा, वो इन्हीं चीजों से रिलेटेड है। It involve combining Brahmanical, that is Veda based rituals with Buddhist philosophies. The main deity is Tara, a lady. तो तारा जो है एक लेडी का फॉर्म है। वज्रयान इसी चीज को बहुत ज्यादा फॉलो करता है। इसके भी कई क्लासिफिकेशन है। तांत्रिक बुद्धिज्म भी जब आप तिब्बत जाएंगे ना तो वहां पे सबकी लड़ाई होती रहती थी पहले, उसमें से तो एक है जो यहाँ पे दलाई लामा आए हुए हैं, पहले और भी थे। सिक्किम में चले जाएंगे तो वहां वेरिएशन कुछ मिल जाएगा आपको। मिडिवल एरा में लड़ाइयाँ चलती रहती थी और चाइना की जो डायनेस्टी होती थी वो किसी ना किसी एक का सपोर्ट करती रहती थी। तो वहां से काफी लोग जब भाग के आए तो इसलिए सिक्किम में आपको देखेंगे कि बुद्धिज्म की जो है मेजोरिटी है। बगल में भूटान देख लीजिए, वहां पे बुद्धिस्ट लोग हैं, सारे लोग वहीं से आए हुए हैं। It believes in tantras, mantras and yantras. Classical देखिए, जहां भी देवी की बात आएगी किसी भी जगह पे तंत्र मंत्र होने लगेगा, ठीक। Classical Tibetan is the main language use for the students. तो हो गया ये। अब यहाँ पे कुछ मुद्राज हैं, फैजन उसका डेमो लेक्चर है, आप देख लीजिएगा, ब्लैक स्क्रीन पे मोस्ट प्रोबेबली होगा ये, आप वहां पे आपको दिख जाएगा क्या क्या। Various mudras related to Buddha. थोड़ी देर पहले जो इमेज दिखाई थी वहां पे भूमि स्पर्श की बात की थी, ये देखिए जमीन को छू रहे हैं ना, ऐसे करके टच कर रहे हैं। Buddha is sitting with the right hand, right hand का यूज होगा हमेशा, याद रखिएगा अच्छे कामों के लिए। Touching the earth, palm facing inward and left hand in his lap. आप इमेज देखिए और मीनिंग देखिए, इतना डिस्क्रिप्शन याद करने की जरूरत नहीं है। Symbolizes Mara Vijaya, earth will be the witness to the truth of his words related only to Buddha. तो इसको जो है बुद्धा ही अपना सकते थे, ऐसा कहा गया। दूसरा चले आइए यहाँ पे वरदा मुद्रा। वरदा मुद्रा में लेफ्ट और राइट आर्म जो है एक्सटेंड किया जाएगा the way down with the palm of the open hand facing outward, ऐसा करके। It indicates charity, मतलब ओपन हैंड से जो हम आपको चैरिटी दे रहे हैं, दान दे रहे हैं। कॉम्पेशन, हाथ खुला हुआ है हमारा, मतलब एक तरह से हम आपको प्रदान कर रहे हैं चीजें, राइट। तो compassion, granting of wishes, charity सबके लिए यूज हो सकता है। 5 परफेक्शन को ये डिटरमाइन करता है, जो आपको याद रखने की कोई जरूरत नहीं है। पांचों फिंगर के एक एक का परफेक्शन है। Used by god, goddesses and kings. तो किंग क्या कर सकते हैं, चैरिटी करेंगे तो लेंगे, ले लो, ठीक। अंजलि मुद्रा, अंजलि नाम की गर्ल्स खुश ना हो जाए। अंजलि मुद्रा का मतलब ऐसे हो ना, अंजलि प्रदान करते हैं ऐसे। Both hands close to the chest, palms and fingers, प्रणाम वाली मुद्रा है, सिंपल। रिस्पेक्ट, ग्रीटिंग और सैल्यूटेशन के लिए कोविड के टाइम पे यही मुद्रा यूज हो रही है। ये बोधिसत्व जो है ना, डिवोटी जो बुद्ध के थे, वो फॉलो कर सकते हैं, इसको यूज कर सकते हैं। Then ये देखिए वितर्क मुद्रा, जो मोदी जी बार बार करते हैं, हाँ ये वाला है ना। तो वितर्क मुद्रा, the tips of the thumb and index finger touch each other forming a circle. The circle maintains the constant flow of energy. ये सर्कुलर है ना, जैसे इकोसिस्टम में सर्कुलेशन होता है न्यूट्रिएंट का, constant flow of energy, nutrient maintain रहता है। एनर्जी तो नहीं, एनर्जी तो लूज हो जाती है हालांकि, बट ओवरऑल एनर्जी तो फिर भी कांस्टेंट है, चेंज करती है वो फॉर्म। तो ये सर्कल ये बताता है कि सब कुछ जो है एक साइकिल में चल रहा है। धर्म चक्र प्रवर्तन भी यही बताता है कि सब कुछ एक साइकिल में चल रहा है, और उसको घुमाते हैं लोग मंदिर पे जाके, ये इसलिए क्योंकि माना जाता है कि अब धर्म का चक्का चल पड़ा। It indicates, जब उन्होंने फर्स्ट जो अपना स्पीच दिया था ना ज्ञान, उस टाइम से उसकी शुरुआत की थी, धर्म चक्र प्रवर्तन हो गया आज से। It indicates teaching and discussion और intellectual debate used by ascetics, monks in discourse. ठीक, अभय मुद्रा बहुत सिंपल है, ये वाला है, डर मत, मैं सामने खड़ा हो रहा हूं ना। तो अभय मुद्रा, भय नहीं लगना। Palm of the right hand faces outwards and fingers are upright and joint. It indicates fearlessness. This gesture was shown by Buddha immediately after attaining enlightenment. बोला, आप बोला कि अब डरने की कोई जरूरत नहीं, मेरा एनलाइटनमेंट हो, सब संभाल लूंगा। God, goddesses and Buddha in this mudra. Now last वाला ये यहाँ पे जो है राइट साइड में जाए, उसके पहले यहाँ पे देखिए क्षेपाना मुद्रा या छिपाना मुद्रा जो कहें आप, ये ऐसे है गोली चलाने वाला मुद्रा।
क्या हो? Two hands tied together in gesture of pouring out and letting go, used as a means of draining negative energy and attracting positive energy. तो हम लोग जो निगेटिव एनर्जी जो गोली लगा के बोल रहा, आज से निगेटिव एनर्जी खत्म, तुम संभालो। ये रिप्रेजेंटेशनल एक्सप्लेनेशन है, कृपया इसका गलत मीनिंग डिराइव ना करें। उत्तर बोधि मुद्रा, उत्तर बोधि मुद्रा ऐसे सोचते हैं ना बड़े बड़े लोग, पढ़ा तो ठीक रहा है लेकिन इसका एग्जाम तो खुद क्लियर नहीं हुआ। ये है उत्तर बोधि मुद्रा। Two hands placed together with the index finger together and other fingers is intertwined. It means supreme enlightenment. This mudra is known for charging one with energy and symbolizes perfection, supreme enlightenment. ध्यान मुद्रा बहुत आसान, जब आप लोग बैठते हैं तो ऐसे करके बैठते हैं, ध्यान लोग जो करते हैं, हमारे घरों में भी लोग ध्यान वगैरह करते हैं तो हाथों को ऐसे जो है गोद बना के, लैप टाइप का बना के, तो ध्यान मुद्रा सिंपल है, इसको क्या एक्सप्लेन करूं। ये समाधि या योग को रिप्रेजेंट करता है मेडिटेशन के टाइम पे। तो आप देखते होंगे कई संत लोग करते हैं, टीवी पे करें या सामने करें, तो ये मुद्रा लेके बैठे रहते हैं। बुद्धा ने अपने फाइनल मेडिटेशन जो बोधि ट्री पे जब मेडिटेट कर रहे थे तो यही मुद्रा लगाई थी in fact. Okay, monk, ascetic, Buddha कोई भी यूज कर सकते हैं। Then ये देखिए कर्ण मुद्रा है, इसको तो मैं कैसे हाथ से बताऊं पता नहीं, लेकिन दो जो लास्ट के फिंगर वो बाहर रहेंगी। कर्ण मुद्रा में hand stretched out either horizontally और vertically, palm forward, thumb presses the folded two middle finger. ये एग्जाम में आएगा तो जनरली ये आएगा कि मीनिंग क्या है, ये नहीं पूछेंगे कि इंडेक्स फिंगर किधर टच हो रहा है। एविल को हटाना, डिमन को हटाना, निगेटिव एनर्जी को हटाना, उसके लिए कर्ण मुद्रा है। धर्म चक्र मुद्रा थोड़ा सा ऐसे करके कुछ है, ये मुझे लगता है डांस वगैरह में भी यूज होता है। This mudra involves both hands. Right hand is held at chest level with the palm facing outward. A mystic circle is formed by joining the tips of the index finger and thumb. तो इंडेक्स फिंगर और थंब जो है दूसरा ज्वाइन करके हम लोग मिस्टिकल वहां पे सर्कल बनाते हैं। और इसका मतलब होता है कि turning the wheel of the dharma of the law, धर्म और लॉ, धर्म और लॉ। याद रखिएगा कि ईस्टर्न फिलोसफी में, वेस्टर्न फिलोसफी में धर्म या जो है रिलीजन जो है बिल्कुल अलग अलग चीज़ है, उनका मीनिंग बिल्कुल अलग है। हमारे हिंदुइज्म में खास करके बात करें धर्म का मतलब बिल्कुल अलग है और वेस्टर्न कॉन्सेप्ट बिल्कुल अलग है। लेकिन ये यहाँ भी जो है धर्म का मतलब लॉ कह रहे हैं, जो लॉ हमें फॉलो करनी है, जो एथिक्स हमें फॉलो करना है। ओनली बुद्धा अपने फर्स्ट सरमन के टाइम पे उन्होंने ये जो है धर्म चक्र प्रवर्तन, फर्स्ट सरमन कहाँ हुआ था? सारनाथ जो है ना बनारस में, वहाँ पे एक डियर पार्क है, वहीं पे स्पीच दे दी गई थी। और जो शुरुआती लोगों ने जिन्होंने सुना था वही जो उनके मेन बोधिसत्व थे। नेक्स्ट आएगा वज्र मुद्रा। In this mudra erect four finger of the left hand is held in the first of the right hand. This mudra signifies the importance of knowledge और सुप्रीम विजडम। तो कुछ जो मुद्रा के मीनिंग है आपको मिलते जुलते भी दिखेंगे and it is completely fine, आप इतना फोकस ना करें। जो बहुत स्पेशल था भूमि स्पर्श, ये शायद आ चुका था। फिर क्या हो सकता है, ध्यान मुद्रा इंपॉर्टेंट हो सकती है, वरदा मुद्रा इंपॉर्टेंट हो सकता है, अंजलि मुद्रा हो सकता है, वितर्क मुद्रा भी इनफैक्ट इंपॉर्टेंट हो सकता है, और अभय मुद्रा तो इंपॉर्टेंट रहेगा ही रहेगा। उसके बाद धर्म चक्र मुद्रा। बाकी I don't think कि वज्र मुद्रा और ये शिपाना मुद्रा या कर्ण मुद्रा, ये सारे मुझे नहीं लगता कि बहुत इंपॉर्टेंट है उत्तर बोधि मुद्रा।
<laughs> आप बिल्कुल सही टाइम पे बताते हो अंशुल, सर्वाइव करा रहे हो आप किसी तरीके से, पता है। चेक कर रहा हूँ, हो रहा है गर्म। CPU 88। अगर मैं डेस्कटॉप मैनेजर को थोड़ी देर के लिए ऑफ कर दूं तो 13% कम हो जाएगा। ओके ठीक है, यहाँ पे अभी संभालेगा नहीं, नहीं नहीं नहीं, अभी नहीं संभालेगा। Just give me 1 minute, okay. आ गया ना? हाँ आ गया। Thank you so much Anshul. 1 घंटा चल गया ना, पिछला वाला नहीं चला था क्योंकि बीच बीच में एक एक मिनट बंद कर लिया, ठंडा हो गया पता है। चलिए अब आगे करते हैं, अदर इंपॉर्टेंट न्यूज़ कर लेते हैं और उसके बाद ये हमारा कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन अदर इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो है वो इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक, मजाक नहीं है, इसको ध्यान से करना है। मैं भी आपके साथ ही पढ़ूंगा, मैंने नहीं पढ़ा है, साथ ही साथ एक्सप्लोर कर लेंगे। पहला न्यूज़ ये है कि हरियाणा में 1600 साल पुरानी जो है यहाँ पे साइट मिली है, 1600। हरियाणा में कौन सी नई बात है, हरियाणा में तो ऑलरेडी इंडस वैली सिविलाइजेशन या हड़प्पन सिविलाइजेशन के जो है चीज़ें मिलती रही हैं, राइट, मिलती रही हैं कई बार। फिर से आ गया यमुनानगर डिस्ट्रिक्ट। हरियाणा का मैप आप देखेंगे तो यमुनानगर डिस्ट्रिक्ट देखना आपके लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, मैं आपको दिखा रहा हूँ। मेरा तो खुद का Mapping वाला था ना, उसी से दिखा देता, चलिए कोई बात नहीं। हाँ ये इमेज ठीक रहेगा। ये देखिए ऊपर वाला पोर्शन देख रहे हैं जो आप बिल्कुल टॉप पे हैं। एक काम करता हूँ, हाँ अब ठीक है। सी हरियाणा का जो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये चंडीगढ़ है, दिख रहा है आपको चंडीगढ़ छोटा सा। तो चंडीगढ़ कैसे शेयर्ड है, ये पूरा एरिया पंजाब का हो गया और ये क्या हो गया, ये पूरा एरिया हरियाणा का हो गया। हिमाचल प्रदेश तो इधर है और चंडीगढ़ देखिए कहाँ लगा हुआ है, एक तरफ तो पूरा पंजाब में है और दूसरी तरफ जो पंचकुला एरिया है वो हरियाणा का नॉर्दर्न मोस्ट डिस्ट्रिक्ट है, उस पर ऐसे चंडीगढ़ लगा हुआ है। तो you can say that कि Chandigarh is situated between Haryana and Punjab, और you can say that कि Chandigarh is situated between Panchkula district and Punjab. Himachal Pradesh से चंडीगढ़ नहीं जुड़ता है, याद रखिएगा। वहीं पे नीचे चले आइएगा तो अंबाला है और अंबाला के बगल में ही यमुना नगर है। नाम क्यों पड़ा है यमुना नगर? क्योंकि यमुना ना ऐसे फ्लो करती है, यमुना आती है ऊपर से और इसी एरिया से फ्लो करके उत्तर प्रदेश में चली जाती है, और यहाँ पे उसी कारण कुछ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी वगैरह भी बने हुए हैं। एक मिनट, नीचे बाकी कोई इंपॉर्टेंट एरिया नहीं है। करनाल जो आप जानते हैं फेमस दूध वगैरह के लिए फेमस है, उसके नीचे आप जाएंगे तो राजस्थान आपको मिलेगा। I think इतना ही इंपॉर्टेंट है। अच्छा, दिल्ली का लोकेशन कहाँ पे है? दिल्ली देखिए, दिल्ली कई लोगों को कंफ्यूज होता है कि एग्जैक्टली दिल्ली है कहाँ पे, राइट। फिर दिल्ली कहाँ है, एनसीआर कहाँ है, नेशनल कैपिटल टेरिटरी कहाँ है, ये तो मैंने एक बार डेफिनेशन बताया था। बट दिल्ली देखिए पूरा का पूरा ना एक्चुअली ऐसे हरियाणा से घिरा हुआ है, थोड़ा पोर्शन जो है दिल्ली का इधर यूपी से खुला हुआ है। तो इधर आपको नोएडा वगैरह जैसे जिले जो है दिखने के लिए मिलते हैं यूपी के। बाकी सारा देखिए सोनीपत का बॉर्डर जुड़ रहा है, झज्जर जो है जुड़ रहा है, गुड़गांव ये पूरा जुड़ रहा है, फरीदाबाद जुड़ रहा है। तो दिल्ली पूरा पूरा जो है ना काइंड ऑफ घिरा हुआ है। और यहीं पे जो है यमुना ऐसे फ्लो करती है, इसी बॉर्डर पे यमुना फ्लो करती है पूरा ऊपर से नीचे ऐसे, तो इसलिए सारे बॉर्डर एरिया में यमुना फ्लो करके जाती है, इसलिए यमुना नगर नाम पड़ गया। Okay, so we are done with Haryana. उसी हरियाणा में आर्कियोलॉजिकल साइट मिली है यमुना नगर डिस्ट्रिक्ट में, हरियाणा के, ये देखिए क्या नाम है, संधाई विलेज में, 1600 साल पुराना। और माना जा रहा है कि यहाँ पे कहीं ना कहीं जो सरस्वती रिवर थी लेजेंडरी, वो फ्लो कर रही थी और वहीं पे ये हैबिटेशन थी। अब सरस्वती रिवर तो विलुप्त हो गई, तो हैबिटेशन भी चली जाएगी, कौन रहेगा वहाँ पे? एविडेंस ऑफ हैबिटेशन क्या मिला है? ईंटें मिली हैं, अर्थनवेयर मतलब मिट्टी के बर्तन मिले हैं, और कुछ जो है स्टैचू वगैरह भी मिले हैं। Now religious evidence, अच्छा <laughs> भैया, Nagara style temple of stones, scriptural evidence of a pillar apart from material related to the base of a construction. Are they talking about this thing? Haryana? Yes, उसी जगह की बात हो रही है। 1600 साल पुराना हुआ ना, तो 400 से 500 एडी के बाद की हो रही है। काफी बात की इंडस वैली सिविलाइजेशन के, मतलब 2000 साल के बाद की बात हो रही है ये। तो Nagara style temple of stones मिला हुआ वहाँ पे, स्क्रिप्चरल एविडेंस भी कुछ मिला है पिलर वगैरह का, है ना, टेम्पल के कंस्ट्रक्शन का बेस वगैरह भी मिला है। इंडो सैसेसिन क्या होता है, ये ईरानियंस जो लोग थे ना, यहाँ पे आप चले जाएंगे तो यहाँ पे ईरान आएगा, जो एंशियंट टाइम पे वहाँ पे कोई डायनेस्टी थी, उनके एथनिसिटी के लोगों को हम लोग इंडो सैसेनियन कहते थे। मिला जुला के वो ईरानियन की ही बात हो रही है। जब आप पार्थियन सुनेंगे तो भी आप ईरानियन ही समझे। ईरान के एरिया में बहुत सभ्यताएं एक्चुअली आई और गई, तो इसके लिए अलग अलग कम्युनिटी जो वहाँ पे आई ना, तो आप पार्थियन सुनेंगे। ईरान के एग्जैक्टली पास में तो नहीं, लेकिन वो पाकिस्तान अफगानिस्तान के एरिया में बैक्ट्रियन लोग थे, वो भी थोड़े मिलते जुलते दिखेंगे आपको। तो इंडो सैसेनियन की बात करें तो वो ईरान की ही बात हो रही है मिला जुला के। वो जो कॉइन्स हैं, वो क्या कॉइन का टाइप दिया, श्रीहार टाइप, ये कोई टाइप होगा जो आपको जानने की जरूरत नहीं है, which belong to the 7th century is in this region.
The artifacts found here look like post Gupta empire to the Gurjar Pratihara period. ये राजस्थान वाले एरिया में, यहाँ पे गुजरात वाले राजस्थान वाले एरिया में गुर्जर प्रतिहार डायनेस्टी थी और इधर गुप्त डायनेस्टी थी। तो कहते हैं कि जो गुप्त डायनेस्टी था उसका लेटर पीरियड और गुर्जर प्रतिहार का जो पीरियड था 8th से 9th century, इसके बीच का जो है पता चलता है कि यहाँ पे आर्टिफैक्ट्स वगैरह मिले थे। तो गुप्त एम्पायर का डिक्लाइन और इसका जो है गुर्जर प्रतिहार एम्पायर का यहाँ पे होना, इसके बीच का यहाँ पे है। एंशिएंट जो थी आपकी सरस्वती, उसका कोर्स देखिए कंप्लीटली आज तक पता नहीं चला, लेकिन माना जाता है कि ऐसे करके फ्लो करती थी। ठीक, तो हरियाणा से क्रॉस कर रही है ना ये, यमुना नगर के आसपास से, या ऊपर से आप देखें तो यमुना नगर के आसपास से। Okay, this site may be between the Kushan era to the Gurjar Pratihar period. Okay, however some bricks apparently belong to the Kushan period also. Kushan period बहुत एंशिएंट हो जाएगा फिर, कुछ ब्रिक उस पीरियड के भी हैं। Sorry, next come to Porunai river. Porunai river से किस बात की सिविलाइजेशन की पता चल रही है? अच्छा, Thamirabarani civilization, Porunai river civilization या थमीरा बरानी सिविलाइजेशन की बात हो रही है। ये देखिए इनके कुछ आर्टिफैक्ट्स हैं, कितने सुंदर हैं। This is beautiful right, impressive. कहाँ की ये बात हो रही है? कार्बन डेटिंग एनालिसिस की गई है। एक क्वेश्चन था बीपीएससी में हमने बनाया था, उसके आंसर जो है गलत सेट हो गया था, तो वहां से मुझे क्वेश्चन वो याद रहता है कि कार्बन डेटिंग किसके लिए की जाती है। Carbon dating non living material के लिए नहीं की जाती है, कार्बन ऑर्गेनिक मटेरियल में होता है उसकी डेटिंग की जाती है। तो क्या ऑर्गेनिक मटेरियल के हमेशा जो है फॉसिल फ्यूल हो ही होगा? नहीं। देखिए मान लीजिए कि कोई सभ्यता है, वो कोई क्रॉप खा रही थी, वीट और बार्ली खा रही थी, उसको उन्होंने जला के खाया था। बाद में हमने देखा कि वीट एंड बार्ली के जो है 3000 साल बाद वहाँ पे सबूत मिल गया। अब ये वीट एंड बार्ली भी तो कहीं ना कहीं ऑर्गेनिक मटेरियल है, प्लांट का है, तो उसमें कार्बन डेटिंग होगी। इस तरह से भी आप सभ्यता का पता कर सकते हैं। लेकिन अगर खाली बर्तन मिलेगा और कोई भी ऑर्गेनिक मटेरियल ना मिले तो वहां पे कार्बन डेटिंग काम नहीं करती। एक्सेप्शनल केसेस हमेशा है, रिसर्च चल रहा है कि भाई नॉन लिविंग मटेरियल में भी हम लोग पता करें कार्बन डेटिंग, बट वो नहीं काउंट होगा आंसर में। Carbon dating will be used for organic material. तो यहाँ पे भी कार्बन डेटिंग किसकी की जाएगी? राइस विथ सॉइल, राइस की की जाएगी। फाउंड इन बरियल अर्न, जो आपके वो लोग ना मिट्टी के बर्तन बना देते थे और लाश को उसमें डाल देते थे, उसकी बात हो रही है। एट शिवकलाई इन थूथुकुडी, ये थूथुकुडी डिस्ट्रिक्ट में आपको बहुत पढ़ाता हूँ स्टेटलाइट वाला, तमिलनाडु के एरिया में, यहाँ पे जो सिचुएटेड है साउथ में बिल्कुल, वो है थूथुकुडी। ठीक, तो थूथुकुडी डिस्ट्रिक्ट तमिलनाडु में ये मिला है। जगह का नाम फिर से बोल दे रहा हूँ एक बार, पोरुनाई रिवर सिविलाइजेशन या फिर थमीराबानी रिवर सिविलाइजेशन। ओके, और यहाँ से सिविलाइजेशन की डेट जो पता चली है वो 1155 BC की, काफी पुरानी, indicating that Thamirabarani civilization dates back to 3200 years BC में 1155, अब जो है ऑलरेडी यहाँ पे 2000 हो गया क्रॉस, ओवरऑल कितना हो गया 3200 साल पुराना हो गया।
Oldest civilization perhaps older than Vaigai civilization. Vaigai कहाँ फ्लो करती है आप बताइए, आप जानते हैं मदुरई में। मदुरई में वैगई रिवर फ्लो करती है। तो वैगई में भी बहुत पहले सिविलाइजेशन थी, ऑब्वियसली वो संगम से रिलेटेड होगी थोड़ा बहुत, है ना। संगम पीरियड में डिबेट है ना, कुछ लोगों का कहना है कि संगम पीरियड जो है 400-500 बीसी के आसपास से थी, कुछ लोगों का कहना है कि नहीं एग्जैक्टली जब मतलब आ रहा था, मतलब फर्स्ट बीसी आ रहा था तब से था। कुछ लोगों का कहना है कि नहीं बहुत पुराने इंडस वैली सिविलाइजेशन से भी। लेकिन एक वैगई सिविलाइजेशन थी जो कि 2600 ईयर ओल्ड थी, वो वैगई रिवर के आसपास थी। अब ये वाली जो सिविलाइजेशन की बात हो रही है पुरुनाउ रिवर वाली थूथुकुडी डिस्ट्रिक्ट में, वो तो पक्का 3200 साल पुराना है। बड़ी बात हो गई। Okay, Vaigai civilization is an indigenous well developed self sustaining urban culture था। याद रखिएगा वैगई सिविलाइजेशन क्या था, रूरल कल्चर नहीं था। वैदिक कल्चर क्या था, रूरल था। हड़प्पा सिविलाइजेशन क्या थी, अर्बन था। और वैगई वाला भी क्या था, अर्बन था। With an industry and script indicating that the people of the era were highly literate. South की बात कभी भी आएगी तो लिटरेसी की बात आएगी, आज आए या आज से 1000 साल पहले आए या 2000 साल पहले आए, लिटरेसी की बात आएगी, पढ़ाई की बात आएगी, विद्वानों की बात आएगी। इनफैक्ट आप देखिए ना, हिंदुइज्म में जो ऑलरेडी काफ़ी जो बाहर मतलब संत लोग हैं जो नॉर्थ इंडिया में भी हैं, उसमें से कई साउथ से आए हुए। अभी ही काफ़ी फेमस है Sadhguru, he is also from south, he is highly educated, he can answer a lot of questions at least face to face impromptu. तो Sadhguru also belongs to south. Shankaracharya की बात करिए, he also came from south. Ramanuja की बात करिए, रामानुजन की बात करिए, ऐसे कई सारे नाम हैं जो साउथ से आके नॉर्थ के टेम्पल में हिंदुइज्म के धर्म वगैरह का जो है वहां पे बढ़ावा दिया। तो विद्वता में जो है हमेशा से साउथ रहा है एक पोजीशन पे। एनीवे, एक्सकवेशन जो किए गए उसकी बात कर रहे थे हम लोग, तो तमिल रूट की कि भाई तमिल लोग एग्जैक्टली कहाँ से आए हैं, क्योंकि विवाद चलता है ना, कुछ लोगों का कहना है कि तमिल लोग आर्यन ही हैं, कुछ लोगों का कहना है कि नहीं द्रविडियन बिल्कुल अलग है, कुछ लोगों का कहना है कि अफगानिस्तान में जो बलूचिस्तान है वो जो है तमिल लोग हैं, बलोच लोग, उनकी क्योंकि स्क्रिप्ट जो है ना वो काफ़ी मिलती जुलती है द्रविडियन लैंग्वेज से। फिर कुछ लोगों का ये भी कहना है कि जो आपकी इंडस वैली सिविलाइजेशन है वही सारे द्रविडियन लोग थे, फिर अब इंडिया के साउथ में चले गए। तो इस चीज़ पर बहुत कन्फ्लिक्ट है, तो इसीलिए कोशिश की जा रही है पता करने की स्टेट्स टू बी कवर्ड या कहाँ कहाँ पे खुदाई हो रही तमिल रूट के लिए excavation. Ancient port of Muziris, बताइए कहाँ पे है, now known as Pattanam in Kerala. Kerala के मतलब मलाबार कोस्ट पे ये है पोर्ट लोकेटेड, मुजीरी पोर्ट, आज इसका पट्टनम नाम दिया हुआ है। देखेंगे इसको एक मिनट, ये देखिए, ये 3 डॉट दिख रहे हैं बिल्कुल केरला के कोस्ट पे, ये मुजीरी कोस्ट का एरिया। मुजीरी क्यों नाम पड़ा? मलयालम में तो कुछ और नाम था, possibly identical with the medieval, अच्छा खैर वो छोड़िए। Was an ancient harbour and an urban centre on the Malabar coast. Muziris found mention in the Periplus of the Erythraean Sea. एक बार बीपीएससी में क्वेश्चन आया था, Periplus of the Erythraean Sea किसने लिखा है, तो ये आज तक नहीं पता चला। उसमें पूरे वर्ल्ड के पोर्ट और शिप की बातें पता, इतनी मतलब वैल्यूएबल इंपॉर्टेंस की किताब है, ऑथर कौन है आज तक नहीं पता चला। Periplus of the Erythraean Sea में इसका जो है वर्णन है। The bardic Tamil poems and number of classical sources में भी वहाँ पे जो तमिल के जो पुराने जो है ना, जो बार्ड लोग जो गाते थे पोएम वगैरह, सभ्यता जो पास हुई जनरेशन टू जनरेशन, उसमें भी है। अतुल ये तो PT 365 है, इसके नोट्स के मैं क्या दूंगा यार। However, recent excavations at Pattanam near North Paravur has led to some experts suggesting that the city was located here. See, Pattanam area में जब एक्सकवेशन हुई तो लोग बोल रहे हैं कि मुजीरी यहीं पे सिचुएटेड। आज मुजीरी नहीं है, ये पट्टनम एरिया कहाँ है? यहाँ पे बिल्कुल देख रहे हैं आप, बैक वाटर्स में सिचुएटेड है। बैक वाटर क्या होता है? <coughs> समुद्र का पानी ऐसे नहीं दिखेगा, इसको ना मैं मार्क करके दिखाता हूँ। हाँ, बैक वाटर क्या होता है एक्चुअली, ये देखिए समुद्र का पानी आ रहा है, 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 आ रहा है। अब ये सारे ना लो एरियाज हैं, लो लैंड है, तो समुद्र का पानी क्या होता है, जैसे हाई टाइड आई तो थोड़ा अंदर घुस गया, राइट, और फिर जब लो टाइड हुई तो वहां से लौट गया। लेकिन कुछ पानी तो छोड़ेगा, कुछ पानी तो ग्राउंड वाटर में जाएगा, थोड़ी तो लेवल अप होगी वहां पे चीजें। तो धीरे धीरे क्या होता है कि वहां पे समुद्र का पानी कुछ अटक जाता है, ठीक, अटक जाता है। अटकने के कारण वहां पे जो है पानी का एरिया बन जाता है, इसी को हम लोग बैक वाटर्स बोलते हैं। पानी जब लौट रहा था तो अपने बैक में छोड़ के चला गया, बैक वाटर्स है ये केरला के। यहाँ पे जवाहरलाल नेहरू बोट ट्रॉफी भी होती है, वो स्नेक बोट वाली रेसिंग भी होती है इसी केरला के एरिया में। काफ़ी फेमस यहाँ पे बैक वाटर्स हैं, काफ़ी फेमस है, कुछ वेटलैंड्स भी हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट। और देखिए कि बैक वाटर बनाने के लिए एक्चुअली रिवर की जरूरत नहीं पड़ती है, रिवर नहीं भी आती तो भी बैक वाटर बनता। लेकिन तमिलनाडु से निकली हुई या केरला से निकली हुई कुछ रिवर जो है ना इंडिया के वेस्ट कोस्ट पे जो फ्लो करती हैं वो इन्हीं बैक वाटर में चली जाती हैं। आपको रिवर कोर्स वगैरह दिख भी रहा होगा, तो फिर ब्रैकिश वाटर बन गया। ये जो है जगह है आपकी, कयाल बोलते हैं हाँ लोकल लैंग्वेज में, बिल्कुल। तो ये हो गया आपका पट्टनम। तो पट्टनम आज कहाँ पड़ेगा? इंडियन स्टेट ऑफ केरला में पड़ेगा, एर्नाकुलम डिस्ट्रिक्ट, याद रखिएगा एर्नाकुलम डिस्ट्रिक्ट। केरला के डिस्ट्रिक्ट एक बार देख लेते हैं, यूपीएससी ने आपसे एक बार पूछ दिया था, ऐसे भी डिस्ट्रिक्ट तो पता ही होना चाहिए कि कौन से कहाँ पे लोकेटेड है। डिस्ट्रिक्ट भी अगर नहीं पता इंसान को तो मतलब क्या मतलब बोलेंगे अगर डिस्ट्रिक्ट नहीं पता तो। ये देखिए राजा रवि वर्मा केरला के ही थे ना, आपको पता होगा ये चीज़, तो उनकी ये पेंटिंग बनाई हुई थी। इन्होंने ही शुरुआत की थी हिंदू देवी देवता की प्रॉपर पेंटिंग करना, रियलिस्टिक वाली। राजा रवि वर्मा एक्चुअली केरला की जो किंगडम है ना, कौन सी है मैं नाम बोल रहा हूँ, अरे जिनके अंदर ये टेम्पल भी है जिसपे कंफ्लिक्ट आया सुप्रीम कोर्ट में, अरे ये आ जाएगा, कोई बात नहीं, मैं निकाल ही दे रहा हूँ। ट्रावनकोर डायनेस्टी, तो ट्रावनकोर डायनेस्टी से रिलेटेड थे, लेकिन इनका पेंटिंग में मन लग गया। रियल इमेज ये है राजा रवि वर्मा की। मूवी में तो कौन थे मूवी में, किसने रिप्रेजेंट किया था इस मूवी में ना, राजा रवि वर्मा पे जो मूवी बनी थी रंगरसिया, इसमें अमर सेन की बेटी ने रोल किया था एक्ट्रेस का। एनीवे, केरला की बात करें, केरला का डिस्ट्रिक्ट दिखा रहा था एक बार, अच्छा लगेगा आपको, ज़्यादा है भी नहीं, ये अच्छा नहीं है, I need a good one. हो सकता है कुछ डिस्ट्रिक्ट चेंज हुई होंगी, तो लड़ाई मत करने लगी है कि डिस्ट्रिक्ट चेंज हो गया, डिस्ट्रिक्ट चेंज हो गया, पुराना वाले दिखा दिया। जस्ट मिनट, ओहो यहीं पे डाल देता हूँ। <laughs> ठीक है, चलिए केरला के डिस्ट्रिक्ट को हम लोग धीरे धीरे कर लेते हैं। सबसे साउथ में केरला का कैपिटल तिरुवनंतपुरम, ठीक, तिरुवनंतपुरम, वहीं पे कोवलम बीच फेमस है। और जो भी केरला की बीचेज होंगी उनमें मोनाजाइट सैंड होगा। मोनाजाइट सैंड जहां भी होगा तो उसे थोरियम की प्राप्ति होगी। और थोरियम जो है इंडिया का जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है उसमें लास्ट स्टेज है कि सारा कुछ थोरियम से चलेगा। हमारे पास थोरियम जो है भर भर के है, यूरेनियम में हमें प्रॉब्लम है। तो चले आए हम लोग, कोवलम कर लिया, बीच कर लिया, ठीक। उसके बाद परावूर, ये भी इंपॉर्टेंट लोकेशन है। तिरुवनंतपुरम के बाद जो है ये वाला डिस्ट्रिक्ट, ये कोल्लम है। फिर पट्टनमेटा, ये भी जो है काफी इंपॉर्टेंट लोकेशन है पट्टनमेटा। उसके बाद फिर आप चले आए अल्पुजा, ये पूरा का पूरा बैकवाटर से भरा हुआ है। धनबाद से एलएफपी की एक ट्रेन भी चलती है। अल्पुजा जो है ये पूरा पूरा बैकवाटर से भरा हुआ, आपको ये दिख रहा है ना बड़ा सा, ये सारे बैकवाटर्स ही हैं, कयाल जिसको बोलते हैं। कोट्यम, ये यूपीएससी ने यही पूछा था कि कोहिमा से कोट्यम जाएंगे तो आपको कितने स्टेट क्रॉस करने पड़ेंगे, तो कोट्यम यहीं पे लोकेटेड है। यहाँ पे भी कुछ जो है भगवान राम वगैरह की मूर्ति वाले टेम्पल्स हैं। ये वाला इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए, लेकिन डिस्ट्रिक्ट के ऊपर देखिए क्या है, अनाईमुड़ी बॉर्डर पे मुन्नार, मुन्नार जो है यहीं पे एर्नाकुलम और पेनाबू के बीच में ऐसे लोकेटेड है मुन्नार। यहीं आप घूमने जाते हैं ना। ये सारा जो एरिया है ना जो तमिलनाडु से टच कर रहा है, ये पूरा हिल स्टेशन है और बहुत सुंदर हिल स्टेशन है। एर्नाकुलम में चले जाइएगा तो वहां पे देखिए कोच्चि सिचुएटेड है, कोच्चि पोर्ट एरिया है, ये भी बिल्कुल बैकवाटर्स वगैरह यहाँ पे आएंगी, कुछ रिवर जो है यहाँ पे जाके मर्ज कर जाएंगी, ठीक। नेक्स्ट त्रिशूर, त्रिशूर ये भी काफी फेमस है। और ये देखिए पलक्कड़, पलक्कड़ क्यों फेमस है? पलक्कड़ गैप है, यहाँ जो वेस्टर्न घाट है ना और ईस्टर्न घाट के बीच में एक गैप बनता है यहाँ पे साउथ में, इसको हम लोग पलक्कड़ गैप बोलते हैं। ऐसे गैप जो है नासिक वाले एरिया वगैरह में भी बनते हैं। ईस्टर्न घाट तो क्या ही है, वेस्टर्न घाट का गैप है। हाँ ईस्टर्न घाट भी है, सही बात है। Then Malappuram, यहाँ पे काफी बीमारियों वगैरह की न्यूज आती है कई बार, कोविड के कारण बहुत ज्यादा न्यूज में था। कोझिकोड, ठीक। एंड कालपेट्टा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ये देखिए कालपेट्टा के यहाँ पे नॉर्थ में देखिए वायनाड, वायनाड जो है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या टाइगर रिजर्व भी है शायद, यहाँ पे बेंगलोर के लोग काफी घूमने आते हैं, वायनाड काफी फेमस है। Then comes Kannur, RSS और लेफ्ट विंग की लड़ाई यहीं पे चलती रहती है। एंड then last में जो है कसरगौड है, कसरगौड में भी कुछ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी शायद नेशनल पार्क भी सिचुएटेड है। And we are done with this part, Kerala and all. ठीक, तो पोरुनाई रिवर, वैगई सभ्यता, ये सारा कुछ हो गया था। तमिल रूट की हम लोग सर्च में हैं, और तमिल रूट के सर्च में हम लोग कहाँ तक पहुंचे हैं? हम लोग पहुंचे पट्टनम, देख लिया था हमने कहाँ पे सिचुएटेड है, केरला में सिचुएटेड है। वहीं पे पहले जो मुजीरी नाम का पोर्ट था एंशिएंट वाला। ओके, ये सारे से जो है कहीं ना कहीं पता चलता है। चेरा चोला पांड्या, तीन एम्पायर थे ना साउथ में, तो चेरा एम्पायर जो था ना, वो चेरा एम्पायर का सिंबल क्या था बताइए? ऑप्शन देता हूं, फिश था या टाइगर था, बताइए। चेरा एम्पायर का सिंबल क्या था? और दूसरा वाला जो ऑप्शन दिया वो भी बताना है कि वो किसका था। तो चेरा चोला पांड्या, तो इसमें जो चोला थे ना केरल पुत्र कहे जाते थे, सॉरी जो चेरा थे वो केरला वाले साइड में थे, चोला जो थे जनरली तमिलनाडु वाले साइड में थे, पांड्या जो थे आंध्र प्रदेश तमिलनाडु के मिक्स के बीच बीच के एरिया में, थोड़ा नॉर्थ में। सही बताया ना, पल्लवा थे, पल्लवा, पल्लवा थोड़ा नॉर्थ में थे, ठीक। Chera empire along the Vaigai in Andhra Pradesh, okay. Chera तो साउथ में, केरल में थे ना। फिश या बाउ डिसाइड करिए। <laughs> चेरा डायनेस्टी, एक सेकेंड, ओहो नहीं सही चल रहा है, सही तो था। कभी कभी क्या है, ये पूरा एरिया तो मिलता जुलता ही था। ये रहा सबसे बढ़िया इमेज, ये खुद देख लीजिए चेरा डायनेस्टी कहाँ पड़ रही है। नीचे कुटनाड दिख रहा है, कुटनाड राइस वैली है, लो लाइंग एरिया है, समुद्र के भी नीचे है पता है, और इधर लैंड पे है, बार बार बाढ़ आ जाती है वहां पे, दिक्कत आ जाती है। कुटनाड राइस बाउल कहा जाता है। एनीवे, चेरा डायनेस्टी अब देखिए केरल वाले एरिया में बिल्कुल दिखाया है, लेकिन थोड़ा ऊपर चला जाएगा तो ऑब्वियसली थोड़ा बहुत आंध्र प्रदेश के साइड में भी आपको दिखने लगेगा। और डायनेस्टी थी यार, अटैक करते थे एक दूसरे पे, आगे पीछे होते रहते थे, कोई बड़ी बात नहीं है। पांड्या देख रहे हैं मदुरई वाले लोकेशन में, वैगई वाले, ओके।
चोला देखिए और थोड़ा ऊपर, और चोला के ऊपर चले जाएंगे ना तो दिखाया नहीं है, वो पल्लवा डायनेस्टी आ जाएगी। लड़ाइयां चलती रहती थी, डायनेस्टी का एरिया जो है चेंज होता रहता था, तो उसमें आप एकदम से फिक्स ना करें अपने आप। फिश ना, बिल्कुल फिश। तो ये बताइए कि टाइगर किसका था, टाइगर किस डायनेस्टी का था? साउथ में ही है कोई? ओके, तो मुजीरी हो गया, और चेरा एम्पायर हमने देख लिया along the Vengi in Andhra Pradesh. Then Thalaikadu in Karnataka and Palur in Orissa, ये भी लोकेशन है, आपसे नहीं पूछेगा बट ठीक है। थलाई कडू कर्नाटक में, पलूर इन उड़ीसा, ये सारी चीजें जो है एक्सप्लोर की जा रही हैं, क्योंकि ये लोग कभी कभी अटैक करते करते तमिल डायनेस्टी जो है ना, गंगाई कोंडा चोलापुरम, गंगा तक पहुंच जाते थे सारे राजाओं को हराते हराते। इजिप्ट कंट्री को भी कवर कर रहे हैं, पूरा तमिल रूट निकाल के रहना है, तो अब हम लोग कंट्री भी कवर करेंगे तो हम कहाँ जाएंगे? इजिप्ट जाएंगे। इजिप्ट में एक जगह है, ओके, उसका नाम है केसिर अल कादिम परनिकियाना का, यहाँ पे कुछ स्क्रिप्ट मिलती है तमिल साइड की। ओमन, वहां पे खोर रोरी नाम की जगह, वहां भी जाएंगे। ओमन और यमन है ना, तो यमन में तो लड़ाई चल रही है, ओमन ऊपर वाला एरिया जो कि पर्शियन गल्फ में लोकेटेड है। उसके अलावा पॉटशेड्स बेयरिंग तमिल, हाँ बोला ना तमिल स्क्रिप्ट मिले हैं यहाँ पे दिन इन कंट्री में, और आज तक पता नहीं चला है कि वो तमिल स्क्रिप्ट वहां पे लिखा किसने। इजिप्ट में है, ओमन में भी है। चोला का था टाइगर, हाँ। साउथ ईस्ट एशियन कंट्री में इंडोनेशिया, थाईलैंड, मैंने आपको पहले बताया था, मलेशिया, वियतनाम, इन सारे पे जो है किंग राजा राजेंद्र चोला का यहाँ पे इम्पैक्ट था, तो वहाँ पे भी स्टडी करेंगे, उनके लोगों से पूछेंगे कि बताइए राजा जी ने क्या बोला था कि तमिल कहाँ से आए थे, तो वो लोग बताएंगे उसके बाद। अजंता केव तो आपने देखा ही, एलोरा केव भी देख लीजिए, दोनों औरंगाबाद में ही लोकेटेड है। एलोरा केव में मैंने आपको क्या बताया था, यहाँ भी मैं गया था, ये उनका गेट है, यहाँ पे आपको गेट है या बैक है मैं भूल रहा हूँ, बट एनीवे यहाँ पे आपको जो है बुद्धिज्म, जैनिज्म और हिंदुइज्म तीनों के मिलेंगे। और उसमें खास करके है कैलाशनाथ टेम्पल काफी फेमस, एक ही रॉक को काट के जो है शिव जी का पूरा बड़ा टेम्पल बनाया गया, उसमें काफी कार्विंग वगैरह भी है। टीपू सुल्तान का भी था टाइगर, बिल्कुल। Ellora cave 6 to 8 century CE lie in the Sahyadri hills in the Aurangabad. कौन से हिल्स हैं ये? वही सह्याद्री हिल्स हैं, ठीक, औरंगाबाद महाराष्ट्र में। आपके जो वेस्टर्न घाट का एरिया है ना, उसके अलग अलग लोकेशन पे अलग अलग नाम पड़े हुए हैं, तो यहाँ वाले को जो हम सह्याद्री बोल रहे हैं। Listed by UNESCO as a world heritage site in 1983 only. Hindu, Buddhist, Jain तीनों रहेंगे, टेम्पल भी हैं, मॉन्यूमेंट्स भी हैं, याद रखिएगा, मॉन्यूमेंट्स भी मिलेगा, मूर्ति भी मिलेगी। और यहाँ पे 34 केव्स हैं, उसमें 17 जो है ब्राह्मणिकल है या कहें कि हिंदुइज्म के हैं, 12 जो है बुद्धिस्ट हैं, 5 जो है जैन के हैं। Done. One of the largest single rock cut monastic cave complex in the world, और वो क्या है? कैलाश केव, कैलाशनाथ टेम्पल बोलते हैं, कैलाश केव बनाया हुआ है, एक ही मोनोलिथिक एक्सकवेशन करके बड़ा सा जो है टेम्पल बनाया हुआ है। I think उसी को दिखाया है शायद ऐसे करके, not very clear. मेरी इमेज थी ना यहाँ पे, मेरी डीपी थी ना पहले लगी हुई थी <laughs> ठीक है, नेक्स्ट चलेंगे, देखिए Trirashmi Buddhist cave. 3 new caves were discovered in Trirashmi Buddhist cave complex of Nashik, Maharashtra. Maharashtra के नासिक में ना बहुत सारे केव हैं ऐसे, मैं आपको थोड़ा बहुत दिखाता हूँ, रुकिए। अच्छा, बोधिसत्व क्या होते हैं? बुद्धिज्म में Bodhisattva is any person who is on the path towards Bodhi और बुद्धाहुड। जो उसको ज्ञान की प्राप्ति होगी तो उसको हम लोग बोधिसत्व बोलेंगे। ये जो आप देख रहे हैं ये अवलोकितेश्वरा की रिलीफ है, राइट, ये इंडोनेशिया से ली हुई है, अवलोकितेश्वरा। ओके, क्या दिखाना था, मिल जाएगा मिल जाएगा। नासिक चल रहे थे। अच्छा, एक मैप दिखा देता हूँ पहले, रुकिए। ये देखिए मैप, ऊपर आपको बैक्ट्रियन किंगडम दिख रहा होगा, इसी की बात कर रहा था मैं। देखिए ग्रेको बैक्ट्रियन किंगडम, मतलब ग्रीक और बैक्ट्रिया के लोग यहाँ पे थे। बैक्ट्रिया वाले काफी ट्राइबल लोग थे, तो ये यहाँ पे आए थे। फिर अलेक्जेंड्रिया इन एराकोसिया, देखिए एराकोसिया नाम की जगह यहाँ पे थी, अलेक्जेंड्रिया इन कॉकाकस, ये सारे भी ग्रीक का इंपैक्ट था। फिर नीचे आपको Mathura, Ujjain, Alexandria in Indus का मतलब है कि अलेक्जेंडर जब इंडस में आ गया, अलेक्जेंडर जब एरोकेसिया में था, अलेक्जेंडर जब बैक्ट्रिया में था, अलेक्जेंडर आगे बढ़ता जा रहा था, इंडस तक पहुंचा था, बैटल ऑफ हाइडाप्सिस हुआ था पोरस के साथ, और उसके बाद जो है फाइनली आपके चंद्रगुप्त के को देख के, उनकी पावर को देख के जो है डर गया था, और चंद्रगुप्त के राजा को देख के डर गया था, और उसके बाद he compromised and left, and after returning I think in Babylonia, Iraq he died. Shunga empire यही सब मगध वाले से ही रिलेटेड है। सातवाहन एम्पायर साउथ में है। अमरावती में स्तूप मिलता था, मैंने आपको बोला इन्होंने अंग्रेजों ने काफी यहाँ से हटा के साफ कर लिया और जाके ब्रिटिश म्यूजियम में रख दिया। अमरावती वही जो नया कैपिटल बनेगा आंध्र प्रदेश का, काफी फेमस स्तूपा था वहां पे। बट हम कहाँ थे, मैं आपको दिखाने वाला था नासिक सन्नटी।
डेट से ये रहा, आ गया। कार्ला केव्स और कार्ली केव्स और कार्ले केव्स और कार्ला केव्स, कई तरह के नाम है उसके। Ancient Buddhist Indian rock cut caves है कार्ली में, ये लोनावाला महाराष्ट्र में पड़ते हैं, ठीक। और देखिए उसी के आसपास में other caves in the area are Bhaja caves, Patan Buddhist cave, और देखिए आगे भी है बेडसे केव और नासिक केव्स। ये सारे ना वेस्टर्न घाट में लोकेटेड केव्स हैं। बारिश का जब मौसम आता था तो बुद्धिस्ट लोग जो है यहाँ पे विश्राम करने के लिए रुकते थे। जहाँ पे विश्राम होता है उसको विहार बोलते हैं, और जहाँ पे पूजा पाठ होती है उसको चैत्य बोलते हैं। एक्सक्लूसिव हो ये जरूरी नहीं है, हो सकता है कि जहाँ पे विहार बना हुआ है वहां पे एक एप्साइडल चैत्य भी बना हुआ है, not a big deal. लेकिन जनरली जहाँ पे रहेंगे बुद्धिस्ट लोग बारिश वारिश के कड़े मौसम में बचने के लिए, वहां पे जो है उसको विहार बोलते हैं, और जहाँ पे पूजा होती है उसको हम लोग चैत्य बोलते हैं। तो नासिक, बेडसे, लोनावाला महाराष्ट्र, आप वेस्टर्न घाट जाएंगे ना तो वहाँ पे ऐसे कई सारे केव्स बने हुए हैं। ये देखिए कार्ला केव, ये क्या होगा, शेप से ही पता चल रहा है आपको, लास्ट में जो है ऐसे करके स्तूपा छोटा प्रणाम करना है, तो ये एक चैत्य है, ठीक। उसी के आसपास कान्हेरी केव्स भी हैं, तो कोई एनसीईआरटी में आपको ना कि कार्ले कान्हेरी साथ में मिलेंगे। कान्हेरी केव्स जो है ये भी रॉक कट मॉन्यूमेंट्स हैं और ये बसाल्ट में बनाई हुई है, ऑब्वियसली बसाल्ट वाला एरिया है ये। Outcrop in the forest of the Sanjay Gandhi National Park, that means ये कहीं ना कहीं मुंबई में सिचुएटेड है। एग्जैक्टली पहले सालसेट्टी आइलैंड था जो कि फाइनली मुंबई में मिला दिया गया, तो वहां पे ये बनाया गया था। संजय गांधी नेशनल पार्क वहीं पे है, अर्बन एरिया में है। ओके, बुद्धिस्ट यहाँ पे भी आपको उसी तरह के स्ट्रक्चर देखिए देखने को मिल रहे हैं, और ये मुंबई के एरिया में सिचुएटेड है। तो कार्ला कन्हेरी जो है ना, ये सारे जो है वेस्टर्न घाट में लोकेटेड है। जुन्नार कहाँ पे है? जुन्नार भी है महाराष्ट्र में, लेकिन ये पुणे डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है। और यहाँ पे भी आपको the nearby fort of Shivneri, अच्छा शिवाजी का जो फोर्ट है ना पुणे में, इसी के आसपास लोकेटेड है, वो तो अलग बात हुई। लेकिन जुन्नार में ग्रेको रोमन ट्रैवलर्स वगैरह आए थे, बुद्धिस्ट वाले लोकेशन भी हैं। यहाँ पे भी जो आपको ना बुद्धिस्ट कुछ इमेजेस मिलेंगी, पता है। सो यहाँ से कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि आपको वेस्टर्न घाट में ऐसे केव्स मिलती हैं, ये कोई अनयूजुअल चीज़ नहीं है। वहीं पे त्रिरश्मि बुद्धिस्ट केव कॉम्प्लेक्स जो है वहाँ पे डिस्कवर किया गया है नासिक महाराष्ट्र में। अभी थोड़ी देर पहले वही हम नासिक ही पढ़ रहे थे। All the caves have verandas and they also consist of a square stone platform for monks. ये देख रहे हैं वरांडा पूरा बना हुआ है और बाकी भी रहने वहने की जगह है। Trirashmi caves also known as Pandav Leni are a group of 24 caves. उसी पांडव लेनी में जो है और तीन मिली हैं। Pandav Leni are a group of 24 caves. Ganesh Leni, Pandav Leni, ये सारे महाराष्ट्र में लोकेटेड।
Trirashmi hills between the 2nd century BC and 6th century BC ये बनाया गया था। और डॉक्यूमेंट की बात करें इसकी कि कब फर्स्ट डॉक्यूमेंट बनाया गया था, तो कैप्टन जेम्स ने बनाया था, ये आपको याद रखने की जरूरत नहीं है। डॉक्यूमेंटेशन 1823 में ही हुई थी अंग्रेजों के टाइम पे। मैंने बोला ना अभी समझाया था ये चीज़ की मिक्सअप भी हो सकता है। तो ये जो केव्स है ना, ये विहार भी हैं और चैत्य भी हैं। हाँ, जल गया क्या ये? <laughs> ऊपर वाला पोर्शन एकदम गर्म हो चुका है, बट एक काम करते हैं ना, अब तो 2 पेज बचा हुआ है तो निपटा देता हूँ जल्दी जल्दी, हो जाएगा फिर ये सेक्शन कंप्लीट, उसके बाद बंद करूंगा। They belong to the Hinayana faith. Okay, तो viharas are monasteries and chaitya are the halls of congregation, मतलब प्रणाम करने की जगह, पूजा पाठ करने की जगह है। ठीक, viharas are monastery and chaitya are the halls of the congregation, जहाँ पे जमा होके हम, जैसे हुआ ना वहाँ पे आपके साउथ के मंदिर में, ये आपके सॉरी उड़ीसा के मंदिर में हम लोग पढ़ रहे थे ना, जगन मोहन वाला, जगमोहना मंडपम, जहाँ पे खड़े होकर प्रणाम कर रहे थे, उसी तरह यहाँ पे लोग जो है एप्साइडल स्ट्रक्चर के सामने खड़े होकर प्रणाम करते हैं चैत्य में। They belong to both Hinayana faith they, और यहाँ पे एक्सप्लेन किया है हीनयाना फेथ को, तो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि इमेज वर्शिप में और आइडल वर्शिप में बिलीव नहीं करते थे हीनयान फेथ के लोग, पाली यूज करते थे। महायान फेथ की भी जो यहाँ पे केव्स हैं वो लोग आइडल वर्शिप करते थे। अदर मेजर बुद्धिस्ट केव्स देख लीजिए, बहुत अच्छी बात है, जो पढ़ी हुई चीज़ें रिपीट हो जाती बिना देखे ना तो अच्छा लगता है। अजंता केव तो हमने पढ़ लिया ऑलरेडी, ये भी अलग से नहीं सेक्शन था तो हमने ऐसे कवर कर लिया था और सबको इतना कवर रहता है। देखिए एलोरा केव में भी है, कन्हेरी केव आपको तो और नाम पता है, आपको तो बेड से भी पता है भाई, आपको तो कार्ला भी पता है, आपको तो सब पता है, ये सारे महाराष्ट्र में लोकेटेड हैं, राइट। बाघ केव्स मैंने आपको बोला था कि मध्य प्रदेश में लोकेटेड है। अच्छा, बिहार में जो है बराबर केव वो गया जिले में लोकेटेड है। ये एक्चुअली मौर्यन एम्पायर के लोगों ने क्या किया था, सबसे पहले आजीविका सेक्ट को दिया था, आजीविका सेक्ट के लोगों को रहने के लिए। पहले के लोग बड़े लिबरल होते थे, स्टेट के लोग अगर कोई दूसरा भी धर्म फॉलो कर रहे थे तो परेशान नहीं करते थे, जहां तक कोई भी परेशान नहीं करता था। तो यहाँ पे बराबर केव जो है आजीविका सेक्ट के लोगों को रहने के लिए दिया गया था। बड़े लोमस ऋषि केव वहीं पे है, याद रखिएगा, बराबर केव वहीं पे है। उड़ीसा में Ratnagiri caves, Udayagiri caves, Udayagiri Khandagiri, right, Dhauli caves, rock cut Dhauli NCERT में मैं आपको पढ़ाऊंगा बड़ा सा, एंड ललिता गिरी केव्स भी यहीं पे सिचुएटेड है। और जब आप आंध्र प्रदेश जाएंगे ना तो मैं आपको बताऊंगा नागार्जुन कोंडा केव्स बहुत फेमस है बुद्धिज्म के लिए, नागार्जुन कोंडा, वहां पे भी स्तूपा वगैरह मिलता है। Okay, Ramna Kali temple, Ramna Kali temple India में है क्या? नहीं, रामना काली टेम्पल जो ढाका बांग्लादेश में, लेकिन प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने इसका इनाग्रेशन कर दिया था, रिनोवेशन का, मतलब टेम्पल पहले से जो है उसका रिनोवेशन किया गया, उस चीज का इनाग्रेशन इंडियन प्रेसिडेंट ने किया, इसीलिए ये काफी ज्यादा न्यूज में आ गया। आप यहाँ की इमेजेस देख ही रहे हैं, ये रामनाथ कोविंद जी खड़े हैं और उनकी पत्नी खड़ी है।
ठीक। Revived shrine is considered as a symbol of the spiritual and cultural bond among the people of the India. तो इस तरह का ये माना जा रहा है कि कल्चरल बॉन्डिंग के लिए अच्छी चीज हुई, ऐसे इस नाम पे इस चीज को उद्घाटन किया गया इसका। The temple was destroyed by Pakistani forces during their operation search light. Okay, 1971 में जब इंडिया पाकिस्तान का वार चल रहा था बांग्लादेश की लिबरेशन के लिए, और हमने वहाँ पे जो है उनकी मुक्ति वाहिनी बनाई थी और अपने जो है लोगों को भेज के वहाँ पे आज़ादी दिला रहे थे बांग्लादेश को पाकिस्तान से, तो उस टाइम पे पाकिस्तान ने लोगों को सर्च करने के लिए, पकड़ने के लिए कि कौन कौन से लोग जो है बांग्लादेश बनाना चाह रहे हैं, ऑपरेशन सर्च लाइट चलाया था। तो उसी दौरान उन्होंने जो है इसको विध्वंस कर दिया था इसका। जैसे ऑपरेशन ब्लू स्टार है, ऑपरेशन ब्लू स्टार जो है खालिस्तानी लोगों को पकड़ने के लिए, मारने के लिए इंदिरा गांधी ने चलाया था। तो उस दौरान क्या होता कि गोली बारूद में जो गोल्डन टेम्पल है उसकी पूरी लाइब्रेरी वगैरह जल गई थी, तो वो अनइंटेंशनल था, ये वाला इंटेंशनल था। 1971 the brutal crackdown that led to the Bangladesh war of liberation, and then original Ramna Kalibari was built during the medieval era. Okay, काफी टॉल स्ट्रक्चर था। 1929 में टेम्पल जो कॉम्प्लेक्स जो है it acquired an additional building for the devotees of the famous Sant Anandamayi. Saint Anandamayi जो लेडी थी उनके लिए जो है अलग से एडिशनल बिल्डिंग बना गया। ये काफी 1929 में, बाद में जो है पाकिस्तान ने इसको डिस्ट्रॉय कर दिया था, उसी चीज का रिनोवेशन किया गया। अब चलिए सब्ज बुर्ज देखते हैं, है ना। Sabz Burj is an octagonal, ये शेप देख रहे हैं ना, ऑक्टागोनल शेप क्या होता है, ये क्या बना, हेक्सागन बना ना, तो इसमें और दो लाइन जोड़ दीजिए तो फिर ऑक्टागन हो जाएगा। ठीक, ऑक्टागन ये वाला शेप जो है इसकी, ऐसे ऐसे दिख रहा है ना आपको थोड़ा थोड़ा, ये ऑक्टागन है। Sabz Burj in octagonal tomb situated in Humayun's tomb, beside Humayun's tomb. Humayun tomb तो आप जानते हैं, बहुत लोग जानते हैं घूमने के लिए। यूपीएससी की तैयारी करने आता है लड़का दिल्ली में और लड़की भी आती है दिल्ली में, तो सबसे पहली एक्टिविटी वही रोमांस के नाम पे हुमायूं टॉम घूमने जाता है। मुझे और उनसे इंटरव्यू भी लीजिएगा ना तो ऐसे ही जवाब देंगे आपको, पता है। आप लोग यहाँ पे क्यों घूमने आते हैं? मुझे हिस्ट्री में बहुत इंटरेस्ट है, इंडियन हिस्ट्री और कल्चर में, और इनको भी काफ़ी इंटरेस्ट है। तो मैं कहीं होटल वगैरह में खाने वगैरह या रेस्टोरेंट वगैरह में नहीं जाती, क्योंकि अपना एक कल्चर से जुड़ा हुआ है और हिस्ट्री से जुड़ा हुआ है, तो हम दोनों यहीं पे आ जाते हैं। अच्छा, और क्या पढ़ा हिस्ट्री में? एनसीईआरटी खोल के बताती हूँ, और कुछ लोकेशन पढ़ी है मैंने। अच्छा भाल है, खैर तो ये सारे लोग जो है हुमायूं टॉम घूमने जाते हैं, उसी के बगल में क्या है, ऑक्टागोनल टॉम है। इन लोगों का तो फर्स्ट से जो प्रीलिम्स की तैयारी होगी, pt 365 में दिक्कत ही नहीं होगी इनको। सब्ज बुर्ज, एक लड़का तो कुछ बोल रहा था कि मतलब हिस्ट्री ऐसे थोड़े पढ़ाई जाती है, सारी लोकेशन पे जाओ और वहाँ पे जा जा के जो है किताब खोलो, उनके बारे में नोट डाउन करो। अच्छा हाँ, एक बोला था मीम में कि कुछ लोग जो है, कुछ टीचर सिखा रहे हैं, कुछ स्टूडेंट सिखा रहे हैं कि अगर हिस्ट्री पढ़नी है तो आप पहले जाके दिल्ली म्यूजियम, कोलकाता म्यूजियम जाओ और वहाँ पे चीज़ें जाके देखो, ठीक है, कि कौन सी मूर्ति कितने, कौन सी मूर्ति का क्या कलर है, कहाँ से क्या आया है, और वहाँ पे सारे जाके कॉइन वगैरह के पढ़ो और बैठ के वहीं पे नोट्स पढ़ो। अब मैंने ये यूट्यूब पे मीम तो बना दिया, एक जो है उपद्रवी स्टूडेंट आ गया, ऐसा कैसे कह रहा हो, हिस्ट्री में इंटरेस्ट है तो जाके म्यूजियम में नहीं पढ़ेंगे तो कहाँ पढ़ेंगे, जाके यूट्यूब पे पढ़ेंगे। तुम यूट्यूब के टीचर क्या जानो, यूपीएससी की तैयारी तो म्यूजियम के अंदर होती है।
मैंने बोला ब्लैक होल भी पढ़ना है यूपीएससी में <laughs> तो मत बोलना कि यूपीएससी की तैयारी ब्लैक होल के अंदर होगी। Sabz Burj is an octagonal tomb situated beside Humayun's tomb, हो गया New Delhi. A structure is crowned with a blue dome, भैया ब्लू कलर है, and is popularly known as the Neeli blue छतरी। ठीक है, नीली छतरी है ये, यूपीएससी में पूछेगा कि नीली छतरी कहाँ पे सिचुएटेड है। आप मत बोल दीजिएगा कि हमने उनको गिफ्ट दिया है नीले रंग का अम्ब्रेला, वही नीली छतरी है। Some historians consider the Sabz Burj tomb is constructed to be for Fahim Khan. Faheem Khan की डेथ हुई थी 1626 में, who was an attendant to Abdur Rahim, क्या नाम है, Abdur Rahim Khan during the fourth Mughal emperor Jahangir के टाइम पे अब्दुर रहीम खान के अटेंडेंट थे फहीम खान, उनकी जो डेथ हुई थी उनकी याद में ये नीली छतरी बनाई गई थी। It demonstrates Timurid architectural style synonym with Central Asia. जो तिमुरिद एम्पायर था, जो तिमुर वाला, वो कहाँ से आता? सेंट्रल एशिया से आता, उसका ये स्टाइल है। It does not have any marking painting to the identity of those buried. बताया नहीं कि अंदर कौन है, ठीक, तो हमने मान लिया है फहीम खान जी का है, ठीक। However it is of immense significance due to the ceiling of its double dome structure. जो देख रहे हैं ना, डबल डोम स्ट्रक्चर है, सीलिंग, दो डोम बने हुए हैं वहां पे। अच्छा, प्योर गोल्ड और लैपिस लजुली से बना हुआ है ये। Revealed after conservation efforts began. Lapis lazuli कहाँ से आता है? अफगानिस्तान वाले एरिया से आता है। एक रॉक है जिसका डीप ब्लू मेटामॉर्फिक रॉक है। मेटामॉर्फिक रॉक है, तीन तरह के रॉक होते हैं ना, इग्नियस, मेटामॉर्फिक और सेडिमेंट्री। तो उसमें से मेटामॉर्फिक रॉक जो कि अपना शेप चेंज करती है, सॉरी स्ट्रक्चर चेंज करती है, कहें कि अपना नेचर चेंज करती है, उसी का टाइप है लैपिस लजुली, ब्लू कलर होता है। अफगानिस्तान की जो हिंदू कुश की पहाड़ियां वगैरह वहां से आता है। Used at semi precious stone that has been prized since antiquity for its intense colour. तो लड़का भी जो लड़की को बोलता है देख रहे हो, हाँ लैपिस लजुली दे दूंगा तुम्हें, इतना प्यार करता हूँ, ये टुम के पास जाके। लड़की बोलती है तो फहीम खान क्या, तो बोलते हैं तुम चिंता मत करो, यूपीएससी बन के जब ऑफिसर बन जाएंगे तो हम लोग भी जो है अफगानिस्तान से लैपिस लजुली मंगवा लेंगे। और लड़की अगर बुद्धिमान होगी तो एनसीईआरटी ठीक से पढ़ेगा तो फट से बोलेगी देखो हिस्ट्री के लिए ठीक है, लेकिन सेमी प्रेशियस स्टोन है, ये प्रेशियस स्टोन नहीं है, देना है तो हीरा दो, हाँ ये क्या दे रहे हो लैपिस लजुली, रखो अपना नाम अपने साथ। इसके साथ ये सेक्शन हो गया कंप्लीट। नेक्स्ट में मिलेंगे तो हम लोग पेंटिंग करेंगे आपकी, ठीक, तो अपनी अपनी इमेज भेज दीजिएगा, आपकी पेंटिंग करूंगा। आती तो नहीं मुझे, लेकिन कुछ कुछ तो बना ही दूंगा। ये आदि मानो पहले के तो बड़ा सिंपल पेंटिंग करते थे, ये मेरी जैसी पेंटिंग करते थे, ऐसे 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 बना दिया, ऐसे बना दिया और डांस करा दिया, और लगे उसको जो इतिहासकार पढ़ने प्री हिस्टोरियन, वाह क्या खतरनाक पेंटिंग मिली है, ड्राइंग मिली है, पूरा इसको वर्ल्ड के म्यूजियम में ले जाएंगे, मार्स पे लेके जाएंगे, वहां पे भी म्यूजियम बनेगा तो जो हम लेके जाएंगे, गजब की है। लेकिन एक बात है, ये चीजें 10-10 हजार साल पहले की हैं। Time determines everything. जब तक हम समय का पहिया नहीं देखेंगे तो हम चीजों का जो है ना फेयर एस्टिमेशन नहीं कर सकते। Thank you everyone, take care, bye bye, good night.